नरेंद्र मोदी जी को जै शी राम, पुर्णिया की जन्ता की तरफ से जै जै शी राम, नरेंद्र मोदी जिन्दाबाद, जै जै शी राम, अब हमारे बीच, हमारे देश के यशश्वी प्रधान मंत्री, युग पुरुष, संतात्मा, जिन्होंने हमारे भारत वर्ष को विश्व गुरु बनाने का कारे किया है, ऐसे यशश्वी प्रधान मंत्री, हम सबों के बीच, हम सबों के बीच प्रस्तुत है, उपस्तित है, ये हम सभी पुर्णियावाशों के लिए बहुत ही गर्व काविशे है, एक बार हम सभी जोर्दार करतल धोनी के साथ, उनका स्वागत करेंगे, जोर्दार ताली होनी चाहिए, भारत माता कीज़े, नरेंद्रमोधी जिन्दाबाद, भारत माता कीज़े, भारत माता कीज़े, वन देज़े, वन देज़े, अब मैं अगले स्वागत भाशन के लिए, नेंडिये प्रत्याशी पूर्णिया, श्रीमान संतोस कुष्वार जी से आगरा करती हूँ, कि वो यहाँ पर आए, और अपने स्वागत भाशन से माननिये प्रदान मंत्री जी को स्वागत करें. आज के से, शुनावी सभा में, परमादर्णिय देश के, जन जन के संकट मोचक, युग दिरिष्टा, विश्म भारत का परचम लहराने वाले, मान्ये प्रदान मंत्री नरेंद भाई मोदी जी को, आपका मा पूरन देवी की धर्ती, संत शीरोमनी महर्ची महीं जी महराज की कर्म भूमी, आंचलिक कथाकार फनिश्वरनात रेनू की धर्ती, भोला पास्वान जी की धर्ती, पे आपका हार्दी कभी नंदन करते हैं। हमें अपना आसिरवाद देने का काम किया है। हमें और अलग-अलग हिस्से से आए हुए सभी सम्मानित जनता जनारदन, आप सभी मालिक को मेरा प्रणाम, मेरा नमस्कार। आप सबोंने मुझे दो बार आसिरवाद दे के लोग सभा भेजने का काम करने का काम किया है। दो हजार पांच के पहले यहां की इस्तिती क्या थी। ना बिजली थी ना सरके थी। किसी चीज का अस्तित्व ही नहीं था। सूबे में तो जंगल राज था। लेकिन पूर्णिया में महा जंगल राज था। और उसी जंगल राज के संस्था पक सदस। आज आप सबों के बीच में भेश बदल कर आए हैं। और आपके आँखों में धूल जोकने का प्रियास कर रहा हैं। ये बहरुपिया परत्यासी के समय कितनी बहनों ने विद्वा हो गई। कितनी मां के कोखुजर गए। यह आप सब को पता है। क्या आप चाहेंगे कि फिर से पूर्णिया में ऐसे जंगल राज की वापसी हो। हमारे परतिजवंदी पूछते हैं कि दस बर्सों में मैंने क्या किया। मैं बताता हूं कि मेरे संसेदिया छेत्र में सुसाचन आया। गुंडा राज समाप्त हुआ। रंगदारी टेक्स बंद हुई। इनिवर्सीटी मेडिकल कालेज, एग्रिकल्चर कालेज, जी एनेम कालेज, एनेम कालेज खुलने का काम हुआ। और हम लोग तो कलम और किताब बाटने वाले लोग हैं। हम लोग कोई पूर्लिया में आर्श किरा के बाटने वाले लोग नहीं हैं। और इतना ही नहीं। पूर्णिया में मेरे कारिकाल में पासपोर्ट ओफिस भी खुला। बिहार बोट की कालिया ले भी खुली। सीमेंट सेंटर जो पस्मों के सुधार के लिए खुला। सिक्स लेंड सरक का निर्मान। यहां पे वेवसाई के लिए भाई मुक्तवाता बनाया गया। दर्जनों मौल खुली। दर्जनों अस्पताल खुले। कई काम ऐसे हुए हैं। यहां पे नामचिन वहनों की नामचिन जो देश का प्रोडेक्ट है। यहां पे सभी सीज्टों का सोरूंग खुला। आप सबने पंद्रव वर्ष में क्या किया। जब आपने यहां पे आपको मौका मिला था। तो वह हम बताते हैं आपने क्या किया। बहुत मुश्किल फे पंद्रव वर्ष plot में पूर्णियान का जो दाख जुला है। उस दाख को फिर से पूर्णियान में नहीं पढ़ने देना है। यह हराज़क की स्थितीथी उसको नहीं आने देना है। आपको बताते हैं कि आपन्द्रव सालों में क्या। आपने 15 सालों में 30 से अधिक राजनितिक हत्या करवाने का काम किया और 30 से अधिक बेवसाईयों को यहां से पलाइन करने के लिए मजबूर किया यहां के डाक्टरों को पलाइन करने के लिए मजबूर किया आपने यहां के हमारे पुर्विधाग सहीत अजीच सरकार को एक सो गोलियों से भुजवाने का काम किया यह जनता ने आपको काम किया एक परत्यासी लाल तेल लेके आया हुआ है उससे भी हम कहेंगे कि हमारी ही पार्टी में थी लेकिन उनको नितीज जी ने जमीन से उठाके बिहार सरकार में मंतरी तक बनाने का काम किया उसके भी पीट में खंज़ड डालने का काम उन्होंने किया है इसलिए आज परधान मंतरी जी आए हैं जो पूर्णिया का विकास तेजगती से बढ़ रहा है और तेजी से बढ़े मानने मुक्वंतरी जी का असिरवाद और मानने परधान मंतरी जी आज आसिरवाद देने के लिया है यह हम सब के लिए गर्व की बात है जो पूर्णिया का एरपोर्ट का मामला है दो हजार पचीस में पूर्टक पूर्णिया का एरपोर्ट चालू हो जाएगा मानने परधान मंत्री जी है तो इस चीज की गारेंटी है और जो विकास के काम है इनी सब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आबार अब मैं पूर्णिया की पावन धर्टी पर बहुत बहुत स्वागत है एक बार सोरदार्टारियों से भारत माता की भारत माता की भारत माता की जै माई पुरन देवी बिशहरी माई की जै मैं बक्त प्रहलाद और महर्ची मही बाबा की इस पावन धर्टी को नमन करता हूँ मौरिय सामराज के रूप में भारत के गवरव को दूर दूर तक फैलाने वाले समराट अशोक की आज जैनती भी है उनसे प्रणा लेने वाले बड़ी संख्या में लोग आज भाजपा को अपना आसिरवात देने आये हैं एंडिये सरकार की तीसरी पारी को लेकर पहले से भी जादा उत्सा नजर आ रहा है आपका ये उत्सा बता रहा है फिर एक मार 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 के लिए चार जून, चार जून, चार जून, साथियों, आज एंडिये सरकार के लिए वंचित सोशित भर्ग हमारी पहली प्रास्विक्ता है, जिसको किसी ने नहीं पूछा, हम उसको पूज रहे हैं, एक समय था जब केंद्र की सरकारें बिहार को पिछडा कहकर पिछा छुडा लेती थी, बिहार की सरकारें सिमान्चल को पिछडा कहकर के पलडा जाड लेती थी, लेकिन हमने सिमान्चल और पूर्णिया के पूर्ण विकास को अपना मिशन बनाया है, एंडिये सरकार ने सिमान्चल के भाग्य को बदलने के लिए आकांची जीला और अब आकांची ब्लोग ऐसी बहुती महत्वा कांची योजना चलाई, आज हमारे पूर्णिया ने देश में सबसे बहतर प्रगति करने वाले आकांची जीलों में अपनी जगर बनाई है, मैं इसके लिए पूर्णिया के लोगों को बहुत बहुत बदाई देता हूँ, साथियों, आपका उच्छा अद्भूत है, ऐसा उच्छा बहुत कम ही देखने को मिलता है, लेकिन अगर आपका उच्छा मेरी आवाज पहुँचने ही नहीं देगा, तो फिर इस सभा का फाइदा क्या होगा, तो मेरी बात वहाँ बैठे लोग सुन सके, इसलिए मेरी आपसे प्रांचना है, कि आपके नारे, आपके उच्छा को थोड़ा, नीचे करें से अच्छा होगा, करेंगे मेरी बात को, मेरी बात को मानेंगे, पक्का मानेंगे, बिहार के लोग इतने बढ़िया है, यहां के नवजवान इतने बढ़िया है, कि मेरी हर बात को स्विकार करते हैं, यह मेरा सवभा किया है, साथियों, बिहार और पुर्णिया के पास, सामर्थ की कभी कमी नहीं थी हमारे बिहार का किसान भरपूर मक्का उत्वादन करता है बिहार में जूट और मखाने की खेती भी खूब होती है पिछले दस वर्सों में हमने जूट की MSP को बढ़ा कर दो गुना किया है बिहार का 20 प्रतिशत मकाना अकेले पूर्णिया के किसान ही पैदा करते हैं हमने आपके इस सामर्थ को प्रोचान दिया नतीजा ये हुआ कि आपने मकाना के सीड प्रोडक्शन को करीब दो गुना कर दिया आज अंडिये सरकार मकाने को सूपर फूर्ड के रुप में प्रमोट कर रही है मोटे अनाज यानि स्री अन्न की तो मोदी ने पूरी दुनिया में मार्केटिंग की है आपने जी ट्वेंटी में देखा होगा मोदी ने दुनिया के बड़े बड़े राध्पती सीदे हमारे किसानों तक पहुंच रहा है मक्के को भी मुनाफे की फसल मनाने के लिए हमारी सरकार ने MSP पर खरीद बढ़ाई और अब तो मक्के से एथनल भी बनाया जा रहा है देश का पहला पूरे भारत का पहला ग्रीन फिल्ड एथनल प्लांट पुर्णिया में लगाया गया है हमारे नितिश जी ने ही इसका उद्गाटन किया था साथियों कृष्ची और उद्योग के इन आउसरों को गती देने के लिए पुर्णिया में रेल और रोड के इंफ्रासेक्टर को भी आधुनिक बनाया जा रहा है कुछ समय पहले ही मैंने कटिहार जोगवानी रेल सेक्शन के बिद्यूति करन लोकारपन किया था हमारी सरकार सिमानचल में अच्छी सडकों का निर्मान भी करवा रही है और अब तो वो दिन धूर नहीं जब पुर्णिया में हवाई जहाज भी उत्रेगी हमारी सरकार सिमानचल में बंदे भारत नमो भारत जैसी टेनों के जरिये कनेक्टिविटी बढ़ाने और बहतर स्वास्पस्विदाओं के लिए भी काम करेंगी साथियों मोदी के लिए आपके सपने ही मोदी का संकल्प है इसलिए गाउं गरीब दलीट बंचीट दसकों से जिन समस्याओं से जूज रहे थे मोदी ने दस साल में करने का आशिरवाद दिया देश के पचास करोड से जादा दली तो वंची तो गरीबों का बैंक में खाता तब खुला जब आपने मोदी को आशिवाद दे करके सेवा करने का मोका दिया करोडों माताओं बेहनों को चूले के दुए से मुक्ति तम मिली जब मोदी ने उजवला सिलिंडर दे कर उनकी सूद ली देश के ग्यारा करोड परिवारों तक पहली बार पाइप से पानी तब पहुँचा जब मोदी ने हर गर जल को अपना मिशन बढाया आज ग्यारा करोड छोटे किसानों के खातों में किसान सम्मान निजी भी एंडिये सरकार ही भेज रही है इन योजनाओं का बहुत बड़ा लाप हमारे तत्मा समाच, महलदार समाच और रशीदेव समाच के मेरे परिजनों को भी हुआ है लेकिन साथियों मोदी इतने से संतूस्ट नहीं है जो काम हुआ है न वो तो ट्रेलर है ट्रेलर अभी हमें पूर्णिया को, सीमान्चल को, बिहार को और पूरे हिंदुस्तान को बहुत आगे लेकर जाना है कई बार लोग पूदते हैं कि मोदी के लिए समाच के आखरी पाइदान पर खड़ा व्यक्ति हमारा दलीद, पिछडा, आदिवासी ये इतनी प्रात्विक्ता क्यों है ये समाच मोदी की प्रात्विक्ता इसलिए है क्योंकि यही समाच सबसे जादा गरीबी से प्रभावित है और मोदी गरीबी से ही निकल कर आपके बीच आया है मोदी के उपर अपने इस समाच का बाबा साब का और उनके सम्विधान का बहुत बड़ा कर्ज है इसलिए हमारी सरकार ने सम्विधान को एक स्रद्धा का स्थान मिले सम्विधान को आस्था का स्थान मिले सम्विधान के प्रती देश का प्रत्यक व्यक्ति समर्पित हो सम्विधान की भावना को हर देश वासी तक कहुताने के लिए लगातार काम किया है हमारी ही सरकार ने देश में सम्विधान दिवस मनाने की शुरुवात की आज बाबा साब के सम्विधान को सेलिब्रेट करने के लिए बच्चों के स्कूलों से लेकर सुप्रिम कौर्ट और संसत्तक में कारिकम किये जाते हैं और ये वर्ष तो बहुत विशेथ हैं इस साल सम्विधान के 75 वर्ष की शुरुवात हो रही है जैसे हमने आजादी के 75 वर्ष पर आजादी का अमृत महुत्सव मनाया इसी तरह इस वर्ष हमें सम्विधान के 75 वर्ष का पर्वम मनाना है हमने तै किया है हम देश के कौने कौने में बाबा साब के सम्विधान की भावना को लेकर जाएंगे देश की युवाप्वीडी को देश की गवरव साली सम्विधान के निर्मान की प्रक्डिया उसके अध्याएं उसका महत्वा बताएंगे लेकिन दूसरी तरफ वो लोग हैं जिनोंने आपातकाल में सम्विधान को रद करने सम्विधान को बंदग बनाने और सम्विधान को तोड़ने मरोडने का काम किया था हमें याद रखना है जो लोग सत्तावर सरकार को एक परिवार की मुठी में रखना चाहते हैं सम्विधान उनकी आँखों में हमेशा खटकता है इसलिए अब ये लोग सम्विधाने की व्यवस्ता से हुए चुनाव के नतीजों को अस्विकार करने की दमकी देने लगे है लेकिन इनके मनसुवे काम्याब न हो सम्विधान दलीत पिछडा आदिवासी की ताकत बना रहे इसके लिए हमें एक जूट होकर साथ खड़े रहना है साथियों अगले पांच वर्सों के कामकायद के लिए बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया है इस संकल्प पत्र में मोदी ने गारंटी दी है देश के सभी जर्रत बंदों को आगे भी फ्री राशन मुप्त राशन मिलता रहेगा मोदी ने गारंटी दी है गरीब दलीद बंचित के कल्यान से जुड़ी योजनाओं को हम हर जरुरत मन तक लेकर जाएंगे हमारी सरकार तीन करोड नए पक्के घर बनाएगी देश में सत्तर साल से अधिक उम्रके सभी बुजुर्गों को मुप्त इलाज की जिम्मेदारी भी सरकार उठाएगी आप अपने परिवार में अपने भुजुर्गों को कह दीजिए अब वो बिमारी को छुपाएं नहीं अगर कोई तकलीब है तो मोदी बैठा है ये मोदी की गारंटी है साथ्यों पिछले दस वरसों में एंडिये सरकार ने वो काम किये हैं जिने पहले असंभव माने जाते से आज हर कोई कह रहा है बड़े कामों का दम सिर्फ बाजपा के पास है एंडिये के पास है आपको याद होगा पहले अडोस पडोस के देश यहां हमला करके चले जाते से सीमा पर हमारे जवानों की आए दिन सहादत होती थी आप लोगों को दुख के साथ ही गुशा भी आता था आपका मन करता था ना की इने घर में गुश कर मारो मोदी ने आपकी इच्छा का पालन किया और इसका नतीजा क्या हुआ जो देश हमें आखे दिखाता था वो कटोरा लेकर ये भटक रहा है साथियों दसकों से देश में लोग मांग कर रहे थे कि कश्वीर में अलग जंडा अलग सम्विदान नहीं चलना चाहिए जो लोग दिन रात सम्विदान के नाम पर हम को गालिया देते हैं न इतने दसकों तक उन्होंने राज किया आजादी के बाद उनके हाथ में सत्ता आई अब तक आई लेकिन उनमें हिम्मत नहीं थी कि बाबा साब आम बेड करके सम्विदान को जम्मू कश्मिर में लागू कर पाएं बाबा साब का सम्विदान वहां लागू नहीं होता था ये मोदी है जो सम्विदान को समर्पित है आज जम्मू कश्मिर में भी आन बान शान के साथ हमारा सम्विदान लागू हो गया कश्मिर से आपकी इच्छा थी तीन सो सत्तर हटनी चाहिए तो ये गमंड या गडबंदन वाले क्या कहते थे ये कहते थे कि तिन सो सत्तर हटी तो कश्मिर में आग लग जाएगी आज आर्टिकल त्री सेवन्टी का दे एंड हो चुका है अगर कश्मिर में नहीं भारत को बाटने वालों के मनसूबों में जलन हो रही है आग लगी है साथियों कल राम नवमी का पवित्र त्योहार भी है ये लोग राम मंदिर के लिए भी यही कहते थे बोलते थे कि राम मंदिर बना तो देश में आग लग जाएगी आज हमारा राम मंदिर पूरी दुनिया में भारत का गवरव बड़ा रहा है अब कुंठा में गिरे ये कॉंग्रेस के लोग गमंडिया गडबंदन के लोग राम मंदिर का अप्मान कर रहे है गमंडिया गडबंदन ने तो सनातन को मिटाने की कसम खा रखी है 26 अप्रिल को आपका वोट इन्हें बताएगा कि सनातन मिटता है या ये लोग रहते है साथियों हमारा सिमानचल बिहार का एक संवेजन सिल इलाका है वोट बैंक की राजनीदी करने वालों ने पूर्णिया और सिमानचल को अवैद गुश्पेट का ठिकाना बना कर यहां की सुरक्षा को दाउं पर लगाया है इसका सिकार हमारे दलीद बन्चीत पिछडे और गरीब को होना पड़ा है हमारे दलीद भाईयों के गरों तक को जलाया गया था लेकिन मैं आपको आश्वासं देना चाहता हूं देश की सुरक्षा से खिलवाड करने वाला हर तत्व सरकार की नजर में है चार जुन का परड़ाम इसी सिमान चल के सुरक्षा ताय करेगा और जो लोग राजनितिक फायदे के लिए C.A. का विरोध कर रहे हैं वो भी एक बाद जरूर जान ले ये मोदी है ये न डरने वाला है और ना ही जुकने वाला है साथियों आपने वो दौर भी देखा है जब बिहार में जंगल राज था उस समय बिहार के इस इलाके में महा जंगल राज हुआ करता था हिंसा, अराजकता, अफरन और प्रस्टाचार का यहां उद्योग चलता था नितिश जी के नेत्रत्व में हमने बहुत मुश्किल से उस दौर को बदला है लेकिन आज एक बार फिर जंगल राज और महा जंगल राज वाले लोग उस दौर की बापस ही चाहते हैं इनका एक ही एजंडा है पर जेड़ी वाले लूटें मोदी के रहते यह मुम्किन नहीं है इसलिए सब ब्रस्टाचारी के लूट के ठिकाने बचाने के लिए वो अब एक हो रहे हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ यह कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ मैं आपको एक गारंटिद देता हूँ अगले पांच साल प्रस्टाचार के खिलाब और बड़ी कारवाईयों के पांच साल मान के चलिए साथियों पुर्णिया से एंडिये उमिद्वार श्री संतोष कुमार जी संतोष कुमार जी और कटिहार से दुलाल चंद्रक गो स्वामी जी ये हमारे प्रत्यासी है 26 अप्रिल को आपको इसी उत्सा के साथ इने बोट करना है पुर्णिया और कटिहार से जीत का रिकॉर्ड बनाना चाहिए बनाओगे गर-गर जाओगे पोलिंग बुठ जीतोगे पोलिंग बुठ जीतना है जीतोगे हर पोलिंग बुठ जीतना है जीतोगे अच्छा मेरा एक और काम करोगे मेरा एक और काम करोगे करोगे क्या ये मेरा काम है करोगे देखिए यहां से जाने के बाद गर गर जाईए और जाकर के सबसों कहिए कि हमारे मोदी जी आये थे उन्होंने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगे देखे मेरा प्रणाम पहुचेगा तो सभी परिवार के लोग मुझे आशिदवाद देंगे और जब परिवार के बुजुर्गों का आशिदवाद मिलता है न तो नई उर्जा मिलती है नई शक्ती मिलती है और मैं उसके लिए दोड़ता रहूँगा आपके लिए दोड़ता रहूँगा और पहले ही मैंने कहा था मेरा पल पल आपके नाम मेरा पल पल देश के नाम और इसलिए मेरा संकल्प है 24 by 7 24 by 7 और 2047 विक्षित भारत के संकल्प को पुरा करने के लिए 24 by 7 हर पल आपका मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद नरेंद्र मोधी जिन्दाबाद भारत ये जन्ता पार्टी जिन्दाबाद एंडी अगट बंदन जिन्दाबाद जय जय श्री राम जय जय श्री राम भारत माता की भारत माता की जय माई पुरण देवी बिशहरी माई की जय मैं बक्त प्रलाद और महर्ची मही बाबा की इस पावन धर्ती को नमन करता हूँ मौरिय सामराज के रूप में भारत के गवरव को दूर दूर तक फैलाने वाले समराट अशोक की आज जैनती भी है उनसे प्रिणा लेने वाले बड़ी संख्या में लोग आज भाजपा को अपना आसिरवाद देने आए हैं एंडिये सरकार की तीसरी पारी को लेकर पहले से भी जादा उत्सा नजर आ रहा है आपका ये उत्सा बता रहा है फिरेकमार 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 विक्सित भारत के लिए चार जून साथियों आज एंडिये सरकार के लिए वंचित सोसित भर्ग हमारी पहली प्रास्विक्ता है जिसको किसी ने नहीं पूछा हम उसको पूज रहे हैं एक समय था जब केंद्र की सरकारे बिहार को पिछड़ा कहकर पिछा छुड़ा लेती थी बिहार की सरकारे सिमानचल को पिछड़ा कहकर के पलड़ा जाड़ लेती थी लेकिन हमने सिमानचल और पूर्णिया के पूर्ण विकास को अपना मिशन बनाया है इंडिये सरकार ने सिमानचल के भागे को बदलने के लिए आकांची जीला और अब आकांची ब्लोग ऐसी बहुत ही महत्वा कांची योजना चलाई आज हमारे पूर्णिया ने देश में सबसे बहतर प्रगति करने वाले आकांची जीलो में अपनी जगर बनाई है मैं इसके लिए पूर्णिया के लोगों को बहुत बहुत बदाई देता हूँ साथियों आपका उच्छा अद्भूत है ऐसा उच्छा बहुत कम ही देखने को मिलता है लेकिन अगर आपका उच्छा मेरी आवाज पहुंचने ही नहीं देगा तो फिर इस सभा का फाइदा क्या होगा तो मेरी बात वहाँ बैठे लोग सुन सके इसलिए मेरी आपसे प्रांसना है कि आपके नारे आपके उच्छा को थोड़ा नीचे करें सा अच्छा होगा करेंगे मेरी बात को मेरी बात को मानेंगे पक्का मानेंगे बिहार के लोग इतने बढ़िया है यहाँ के नवजवान इतने बढ़िया है कि मेरी हर बात को स्विकार करते हैं यह मेरा सवभा की है साथियों बिहार और पुर्णिया के पास सामर्थ की कभी कमी नहीं थी हमारे बिहार का किसान भरपूर मक्का उत्वादन करता है बिहार में जूट और मखाने की खेती भी खूब होती है पिछले दस वरसों में हमने जूट की MSP को बढ़ा कर दो गुना किया है बिहार का बिस प्रतीशत मकाना अकेले पुर्णिया के किसान ही पैदा करते हैं हमने आपके इस सामर्थ को फूच्छान दिया नतीजा ये हुआ पूरी दुनिया में मार्केटिंग की है आपने जी ट्वेंटी में देखा होगा मोदी ने दुनिया के बड़े बड़े राध्पती प्रदान मंत्री को श्री अन्न मोटा अनाच खिलाया कहा कि हमारे छोटे किसानों की मेहनत है इसमें अम मोटा अनाच गरीब का खाना रहे अमीरों का खाना बन रहा है इसका फाइदा सीजे हमारे किसानों तक पहुँच रहा है मक्के को भी मुनाफे की फसल मनाने के लिए हमारी सरकार ने MSP पर खरीद बढ़ाई और अब तो मक्के से एथनल भी बनाया जा रहा है देश का पहला पूरे भारत का पहला ग्रीन फिल्ड एथनल प्लांट पूर्णिया में लगाया गया है हमारे नितिश जी ने ही इसका उद्गाटन किया था साथियों कृष्ची और उद्जोग के इन आउसरों को गती देने के लिए पूर्णिया में रेल और रोड के इंफ्रास्टेक्टर को भी आधुनिक बनाया जा रहा है कुछ समय पहले ही मैंने कटिहार जोगवानी रेल सेक्शन के विद्जुती करन लोकारपन किया था हमारी सरकार सिमान्चल में अच्छी सडकों का निर्मान भी करवा रही है और अब तो वो दिन धूर नहीं जब पूर्णिया में हवाई जहाज भी उतरेगी हमारी सरकार सिमान्चल में बंदे भारत नमो भारत जैसी टेनों के जरिये कनेक्टिविटी बढ़ाने और बहतर स्वास्पस्विदाओं के लिए भी काम करेंगी साथियों मोदी के लिए आपके सपने ही मोदी का संकल्प है इसलिए गाउग, गरीब, दलीट, बंचीट दसकों से, जिन समस्याओं से जूज रहे थे मोदी ने दस साल में उनका समाधान दिया है देश के पचीश करोड गरीबी से बहार तब आये जब हमने दिन रात उनके लिए मेहनत की देश के चार करोड गरीबों को पी-एम आवा तब मिला ज़ा आपने मोदी को सेवा करने का आशिरवाद दिया देश के पचास करोड से जादा दली तो वंची तो गरीबों का बैंक में खाता तब खुला जब आपने मोदी को आशिवाद दे करके सेवा करने का मोका दिया करोडों मातों बहनों को चूले के दुए से मुक्ति तम मिली जब मोदी ने उजवला सिलिंडर दे कर उनकी सूद ली देश के ग्यारा करोड परिवारों तक पहली बार पाइप से पानी तब पहुचा जब मोदी ने हर गर जल को अपना मिशन बढाया आज ग्यारा करोड छोटे किसानों के खातों में किसान सम्मान निजी भी NDA सरकार ही भेज रही है इन योजनाओं का बहुत बड़ा लाब हमारे तत्मा समाच महलदार समाच और रशिदेव समाच के मेरे परिजनों को भी हुआ है लेकिन साथियों मोदी इतने से संतूस्ट नहीं है जो काम हुआ है न वो तो ट्रेलर है ट्रेलर अभी हमें पूर्णिया को सिमान्चल को बिहार को और पूरे हिंदुस्तान को बहुत आगे लेकर जाना है कई बार लोग पूदते हैं कि मोदी के लिए समाच के आखरी पाइदान पर खड़ा व्यक्ति हमारा दलीत पिछरा आदिवासी ये इतनी प्रात्विक्ता क्यों है ये समाच मोदी की प्रात्विक्ता इसलिए है क्योंकि यही समाच सबसे जादा गरीबी से प्रभावित है और मोदी गरीबी से ही निकल कर आपके बीच आया है मोदी के उपर अपने इस समाच का बाबा साब का और उनके सम्विधान का बहुत बड़ा कर्ज है इसलिए हमारी सरकार ने सम्विधान को एक स्रद्धा का स्थान मिले सम्विधान को आस्ता का स्थान मिले सम्विधान के प्रती सम्विधान की भावना को हर देश वासी तक पुंटाने के लिए लगातार काम किया है हमारी ही सरकार ने देश में सम्विधान दिवस मनाने की शुरुवात की आज बाबा साब के सम्विधान को सेलिब्रेट करने के लिए बच्चों के स्कूलों से लेकर सुप्रिम कौर्ट और संसत्तक में कारिकम किये जाते हैं और ये वर्ष तो बहुत विशेथ हैं इस साल सम्विधान के 75 वर्ष की शुदुवात हो रही है जैसे हमने आजादी के 75 वर्ष पर आजादी का अमृत महुत्सों मनाया इसी तरह इस वर्ष हमें सम्विधान के 75 वर्ष का पर्वम मनाना है हमने ताय किया है हम देश के कौने कौने में बाबा साब के सम्विधान की भावना को लेकर जाएंगे देश की युवाप्वीडी को देश की गवरव साली सम्विधान के निर्मान की प्रक्डिया उसके अध्याएं उसका महत्वा बताएंगे लेकिन दूसरी तरफ वो लोग हैं जिनोंने आपातकाल में सम्विधान को रद करने सम्विधान को बंदग बनाने और सम्विधान को तोड़ने मरोडने का काम किया था हमें याद रखना है जो लोग सत्तावर सरकार को एक परिवार की मुठ़्ी में रखना चाहते हैं सम्विधान उनकी आखों में हमेशा खटकता है इसलिए अब ये लोग सम्विधान एक व्यवस्ता से हुए चुनाव के नतीजों को अस्विकार करने की दमकी देने लगे है लेकिन इनके मनसुबे कामियाब न हो सम्विधान दलीत पिछडा आदिवासी की ताकत बना रहे इसके लिए हमें एक जूट होकर साथ खड़े रहना है साथियों अगले पांच वर्सों के कामकायद के लिए बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया है इस संकल्प पत्र में मोदी ने गारंटी दी है देश के सभी जरुवत बंदों को आगे भी फ्री राशन मुप्त राशन मिलता रहेगा मोदी ने गारंटी दी है गरीब दलीद बंचित के कल्यान से जुड़ी योजनाओं को हम हर जरुरत मन तक लेकर जाएंगे हमारी सरकार तीन करोड नए पक्के घर बनाएगी देश में सतर साल से अधिक उम्रके सभी बुजूर्गों को मुप्त इलाज की जिम्मेदारी भी सरकार उठाएगी आप अपने परिवार में अपने बुजूर्गों को कह दीजिए अब वो बिमारी को छुपाए नहीं अगर कोई तकलिब है तो मोदी बैठा है ये मोदी की गारंटी है साथियों पिछले दस वरसों में NDA सरकार ने वो काम किये हैं जिने पहले असंभव माने जाते से आज हर कोई कह रहा है बड़े कामों का दम सिरफ बाजपा के पास है NDA के पास है आपको याद होगा पहले अडोस पडोस के देश मोदी ने आपकी इच्छा का पालन किया और इसका नतीजा क्या हुआ जो देश हमें आखे दिखाता था वो कटोरा लेकर ये भटक रहा है साथ्वियों दसकों से देश में लोग मांग कर रहे थे कि कश्वीर में अलग जन्डा अलग सम्विदान नहीं चलना चाहिए जो लोग दिन रात सम्विदान के नाम पर हमको गालिया देते हैं न इतने दसकों तक उन्होंने राज किया आजादी के बाद उनके हाथ में सत्ता आई अब तक आई लेकिन उनमें हिम्मत नहीं थी कि बाबा साब आम बेड करके सम्विदान को जम्मू कश्मिर में लागू कर पाएं बाबा साब का सम्विदान वहाँ लागू नहीं होता था ये मोदी है जो संविधान को समर्पित है आज जम्मो कश्मीर में भी आन बान शान के साथ हमारा संविधान लागू हो गया कश्मीर से आपकी चाथी तीन सो सत्तर हटनी चाहिए तो ये गमंड या गडबंदन वाले क्या कहते थे ये कहते थे कि तीन सो सत्तर हटी तो कश्मीर में आग लग जाएगी आज आर्टिकल 370 का दे एंड हो चुका है अगर कश्मीर में नहीं भारत को बाटने वालों के मनसूबों में जलन हो रही है आग लगी है साथियों कल राम नवमी का पवित्र त्योहार भी है ये लोग राम मंदिर के लिए भी यही कहते थे बोलते थे कि राम मंदिर बना तो देश में आग लग जाएगी आज हमारा राम मंदिर पूरी दुनिया में भारत का गवरव बड़ा रहा है अब कुंठा में गिरे ये कॉंग्रेस के लोग गमन्डिया गडबंदन के लोग राम मंदिर का अपमान कर रहे है गमन्डिया गडबंदन ने तो सनातन को मिटाने की कसम खा रखी है 26 अप्रिल को आपका वोट इन्हें बताएगा कि सनातन मिटता है या ये लोग रहते है साथियों हमारा सिमान्चल बिहार का एक संवेजन सिल इलाका है बोट बैंक की राजनीदी करने वालों ने पूर्णिया और सिमान्चल को अवैद गुश्पेट का ठिकाना बना कर यहां की सुरक्षा को दाउं पर लगाया है इसका सिकार हमारे दलीद, बन्चीद, पिछडे और गरीब को होना पड़ा है हमारे दलीद भाईयों के गरों तक को जलाया गया था लेकिन मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूँ देश की सुरक्षा से खिलवाड करने वाला हर तत्व सरकार की नजर में है चार जुन का परड़ाम इसी सिमान्चल की सुरक्षात तै करेगा और जो लोग राजनितिक फायदे के लिए सी ये एका विरोत कर रहे हैं वो भी एक बात जरूर जान ले ये मोदी है ये न डरने वाला है और ना ही जुकने वाला है साथियों आपने वो दोर भी देखा है जब बिहार में जंगल राज था उस समय बिहार के इस इलाके में महा जंगल राज हुआ करता था हिंसा अराजकता अफराण और प्रस्टाचार का यहां उद्योग चलता था नितिश जी के नेत्रत्व में हमने बहुत मुश्किल से उस दोर को बदला है लेकिन आज एक बार फिर जंगल राज और महा जंगल राज वाले लोग उस दोर की वापस ही चाते हैं इनका एक ही एजंडा है ब्रस्टाचार और लूट हमारे पूर्णिया में कहते हैं न हर बहाए से खर खाए बक्री खाए अचार बाव ये महनद गरीब जंता करे और मलाई ये आरजेडी वाले लूटे मोदी के रहते ये मुम्किन नहीं है इसलिए सब प्रस्टाचारी के लूट के ठिकाने बचाने के लिए वो अब एक हो रहे हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ ये कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ मैं आपको एक गारंटी देता हूँ अगले पांच साल प्रस्टाचार के खिलाब और बड़ी कारवाईयों के पांच साल मान के चलिए साथियों पुर्णिया से एंडिय उम्मिद्वार श्री संतोष कुमार जी संतोष कुमार जी और कटिहार से दुलाल चंद्रक गोश्वामी जी ये हमारे प्रत्यासी है 26 एप्रिल को आपको इसी उत्सा के साथ इने बोट करना है पुर्णिया और कटिहार से जीत का रिकॉर्ड बनाना चाहिए बनाओगे गर-गर जाओगे पोलिंग बुच जीतोगे पोलिंग बुच जीतना है जीतोगे हर पोलिंग बुच जीतोगे अच्छा मेरा एक और काम करोगे मेरा एक काम करोगे करोगे क्या ये मेरा काम है करोगे देखे यहां से जाने के बाद गर-गर जाओएए और जाकर के सबसो कहिए के हमारे मोदी जी आये थे उन्होंने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगे देखे मेरा प्रणाम पहुचेगा तो इस सभी परिवार के लोग मुझे आशिदवाद देंगे और जब परिवार के बुजुर्गों का आशिदवाद मिलता है न तो नई उर्जा मिलती है नई शक्ती मिलती है और मैं उसके लिए दोड़ता रहूंगा आपके लिए दोड़ता रहूंगा और पहले ही मैंने कहा था, मेरा पलपल आपके नाम, मेरा पलपल देश के नाम, और इसलिए मेरा संकल्प है 24 by 7, 24 by 7, और 2047, विक्सित भारत के संकल्प को पुरा करने के लिए 24 by 7, हर पल आपका, मेरे साथ बोलिए भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, जय माई पुरण देवी, बिशहरी माई की जय, मैं बक्त प्रलाद और महर्ची मही बाबा की, इस पावन धर्ती को नमन करता हूँ, मौरियस सामराज के रूप में, भारत के गवरव को, दूर दूर तक फैलाने वाले, समराट अशोक की, आज जेंती भी है, उनसे प्रिणा लेने वाले, बड़ी संख्या में लोग, आज भाजपा को, अपना आशिरवाद देने आए हैं, एंडिये सरकार की तीसरी पारी को लेकर, पहले से भी ज़्यादा उत्सा नजर आ रहा है, आपका ये उत्सा बता रहा है, फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार, विक्सित भारत के लिए, चार जून, चार जून, चार जून, साथियों, आज एंडिये सरकार के लिए, वंचित सोसित वर्ग, हमारी पहली प्रात्विक्ता है, जिसको किसी ने नहीं पूछा, हम उसको पूज रहे हैं, एक समय था, जब केंद्र की सरकारें, बिहार को, पिछडा कहकर, पिछा छुडा लेती थी, बिहार की सरकारें, सिमान्चल को, पिछडा कहकर के पलडा जाड लेती थी, लेकिन हमने, सिमान्चल, और पूर्णिया के पूर्ण विकास को, अपना मिशन बनाया है, एंडिये सरकार ने, सिमान्चल के भाग्य को बदलने के लिए, आकांग्षी जीला, और अब आकांग्षी ब्लोग, ऐसी बहुती महत्वा कांग्षी योजना चलाई, आज हमारे पूर्णिया ने, देश में, सबसे बहतर प्रगति करने वाले, आकांग्षी जीलों में, अपनी जगर बनाई है, मैं इसके लिए, पूर्णिया के लोगों को, बहुत बहुत बदाई देता हूँ, साथियों, आपका उच्छा अद्भूत है, ऐसा उच्छा बहुत कम ही देखने को मिलता है, लेकिन अगर आपका उच्छा, मेरी आवाज पहुंचने ही नहीं देगा, तो फिर इस सभा का फाइदा क्या होगा, तो मेरी बात, वहाँ बैठे लोग सुन सके, इसलिए मेरी आपसे प्रांचना है, कि आपके नारे, आपके उच्छा को थोड़ा, नीचे करें से अच्छा होगा, करेंगे मेरी बात को, मेरी बात को मानेंगे, बिहार के लोग इतने बढ़िया है, यहाँ के नवजवान इतने बढ़िया है, कि मेरी हर बात को स्विकार करते हैं, यह मेरा सवभा किया है, साथियों, बिहार और पुर्णिया के पास, सामर्थ की कभी कमी नहीं थी, हमारे बिहार का किसान, भरपूर मक्का उत्वादन करता है, बिहार में, जूट और मखाने की खेती भी खूब होती है, पिछले दस वरसों में हमने, जूट की MSP को बढ़ा कर, दो गुना किया है, बिहार का बिस प्रतीशत मकाना, अकेले पुर्णिया के किसान ही पैदा करते हैं, हमने आपके इस सामर्त को फ्रोच्छान दिया, नतीजा ये हुआ, कि आपने, मकाना के सीड प्रोडक्शन को करीब, दो गुना कर दिया, आज अंडिये सरकार, मकाने को, सूपर फूड के रुप में प्रमोट कर रही हैं, मोटे अनाज, यानि स्री अन्न की तो, मोदी ने, पूरी दुनिया में मार्केटिंग की है, आपने, जी ट्वेंटी में देखा होगा, मोदी ने, दुनिया के बड़े बड़े राध्पती, प्रदान मंत्री को, स्री अन्न, मोटा अनाज खिलाया, कि हमारे छोटे किसानों की, मेहनत है इसमें, अमोटा अनाज, गरीब का खाना नहीं, अमीरों का खाना बन रहा है, इसका फाइदा, सीजे, हमारे किसानों तक पहुंच रहा है, मक्के को भी, मुनाफे की फसल मनाने के लिए, हमारी सरकार ने, MSP पर खरीद बढ़ाई, और अब तो, मक्के से एथनॉल भी, बनाया जा रहा है, देश का, पहला, पूरे भारत का पहला, ग्रीन फिल्ड, एथनॉल प्लांट, पूर्णिया में लगाया गया है, हमारे नितिश जी ने ही, इसका उद्गाटन किया था, साथियों, क्रिशी और उद्ध्योग के इन आउसरों को गती देने के लिए, पूर्णिया में रेल और रोड के इंफ्रास्रेक्टर को भी आधुनिक बनाया जा रहा है, कुछ समय पहले ही मैंने, कटिहार जोगवानी रेल सेक्शन के, विद्यूति करन लोकारपन किया था, हमारी सरकार सिमान्चल में अच्छी सडकों का निर्मान भी करवा रही हैं, और अब तो वो दिन धूर नहीं, जब पूर्णिया में हवाई जहाज भी उत्रेगी, हमारी सरकार सिमान्चल में बंदे भारत, नमो भारत, जैसी टेनों के जरिये, कनेक्टिविटी बढ़ाने, और बहतर स्वास्पस्विदाओं के लिए भी काम करेंगी, साथियों, मोदी के लिए, आपके सपने ही, मोदी का संकल्प है, इसलिए, गाउ, गरीब, दलीट, बंचीट, दसकों से, जिन समस्याओं से जूज रहे थे, मोदी ने दस साल में, उनका समाधान दिया है, देश के, पचीश करोड गरीबी से बहार तब आये, जब हमने, दिन रात उनके लिए मेहनत की, देश के चार करोड गरीबों को, पी-एम आवा तब बिला, जब आपने, मोदी को सेवा करने का आशिरवाद दिया, देश के पचास करोड से ज़्यादा दली तो, वंची तो, गरीबों का बैंक में खाता तब खुला, जब आपने, मोदी को आशिवाद दे करके, सेवा करने का मोका दिया, करोडों मातों बेनों को चूले के दुए से मुक्ति तम मिली जब मोदी ने उजवला सिलिंडर दे कर उनकी सूध ली देश के ग्यारा करोड परिवारों तक पहली बार पाइप से पानी तब पहुचा जब मोदी ने हर गर जल को अपना मिशन बढाया आज ग्यारा करोड छोटे किसानों के खातों में किसान सम्मान निजी भी एंडिये सरकार ही भेज रही है इन योजनाओं का बहुत बड़ा लाप हमारे तत्मा समाच महलदार समाच और रशी देव समाच के मेरे परिजनों को भी हुआ है लेकिन साथियों मोदी इतने से संतूस्ट नहीं है जो काम हुआ है न वो तो ट्रेलर है ट्रेलर अभी हमें पूर्णिया को सिमान्चल को बिहार को और पूरे हिंदुस्तान को बहुत आगे लेकर जाना है कई बार लोग पूदते हैं कि मोदी के लिए समाच के आखरी पाइदान पर खड़ा व्यक्ति हमारा दलीत पिछरा आदिवासी ये इतनी प्रात्विक्ता क्यों है ये समाच मोदी की प्रात्विक्ता इसलिए है क्योंकि यही समाच सबसे जादा गरीबी से प्रभावित है और मोदी गरीबी से ही निकल कर आपके बीच आया है मोदी के उपर अपने इस समाच का बाबा साब का और उनके सम्विधान का बहुत बड़ा कर्ज है इसलिए हमारी सरकार ने सम्विधान को एक स्रद्धा का स्थान मिले सम्विधान को आस्ता का स्थान मिले सम्विधान के प्रती देश का प्रत्य व्यक्ति समर्पित हो सम्विधान की भावना को हर देश वासी तक कुटाने के लिए लगातार काम किया है हमारी ही सरकार ने देश में सम्विधान दिवस मनाने की शुरुवात की आज बाबा साब के सम्विधान को सेलिब्रेट करने के लिए बच्चों के स्कूलों से लेकर सुप्रिम कौर्ट और समसत्तक में कारिकम किये जाते हैं और ये वर्ष तो बहुत विशेथ हैं इस साल सम्विधान के 75 वर्ष की शुरुवात हो रही है जैसे हमने आजादी के 75 वर्ष पर आजादी का अमरत महुच्व मनाया इसी तरह इस वर्ष हमें सम्विधान के 75 वर्ष का परवं मनाना है हमने टाय किया है हम देश के कोने कोने में बाबा साफ के सम्विधान की भावना को लेकर जाएंगे देश की युवाप्वीडी को देश की गवरवसाली संभीदान के निर्मान की प्रक्डिया उसके अध्याएं उसका महत्वा बताएंगे लेकिन दूसरी तरफ वो लोग हैं जिनोंने आपातकाल में संभीदान को रद करने संभीदान को बंदग बनाने और संभीदान को तोड़ने मरोडने का काम किया था हमें याद रखना है जो लोग सत्तावर सरकार को एक परिवार की मुठी में रखना चाहते हैं संभीदान उनकी आँखों में हमेशा खटकता है इसलिए अब ये लोग संभीदाने की व्यवस्ता से हुए चुनाव के नतीजों को अस्विकार करने की दमकी देने लगे है लेकिन इनके मनसुबे कामियाब न हो संभीदान दलीत पिछडा आदिवासी की ताकत बना रहे इसके लिए हमें एक जूट होकर साथ खड़े रहना है साथियों अगले पांच वर्सों के कामकायद के लिए बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया है इस संकल्प पत्र में मोदी ने गारंटी दी है देश के सभी जरुरत बंदों को आगे भी फ्री राशन मुप्त राशन मिलता रहेगा मोदी ने गारंटी दी है गरीब दलीद बंचित के कल्यान से जुड़ी योजनाओं को हम हर जरुरत मन तक लेकर जाएंगे हमारी सरकार तीन करोड नए पक्के घर बनाएगी देश में सत्तर साल से अधिक उम्रके सभी बुजुर्गों को मुप्त इलाज की जिम्मेदारी भी सरकार उठाएगी आप अपने परिवार में अपने भुजुर्गों को कह दीजिए अब वो बिमारी को छुपाए नहीं अगर कोई तकलीब है तो मोदी बैठा है ये मोदी की गारंटी है साथ्यों पिछले दस वरसों में NDA सरकार ने वो काम किये हैं जिने पहले असंभव माने जाते से आज हर कोई कह रहा है बड़े कामों का दम सिरफ बाजपा के पास है NDA के पास है आपको याद होगा पहले अडोस पडोस के देश या हमला करके चले जाते से सीमा पर हमारे जवानों की आए दिन सहादत होती थी आप लोगों को दुख के साथ ही गुश्या भी आता था आपका मन करता था ना की इने घर में गुश कर मारो मोदी ने आपकी इच्छा का पालन किया और इसका नतीजा क्या हुआ जो देश हमें आँखे दिखाता था वो कटोरा लेकर ये भटक रहा है साथियों दसकों से देश में लोग मांग कर रहे थे कि कश्वीर में अलग जंड़ा अलग सम्विदान नहीं चलना चाहिए जो लोग दिन रात सम्विदान के नाम पर हमको गालिया देते हैं न इतने दसकों तक उन्होंने राज किया आज़ादी के बाद उनके हाथ में सत्था आई अब तक आई लेकिन उनमें हिम्मत नहीं थी कि बाबा साब आम बेढ करके सम्विदान को जंबो कश्मिर में लागू कर पाएं बाबा साब का सम्विदान वहाँ लागू नहीं होता था ये मोदी है जो संविधान को समर्पित है आज जम्मो कश्मीर में भी आन बान शान के साथ हमारा संविधान लागू हो गया कश्मीर से आपकी चाथी तीन सो सत्तर हटनी चाहिए तो ये गमंड या गडबंदन वाले क्या कहते थे ये कहते थे कि तीन सो सत्तर हटी तो कश्मीर में आग लग जाएगी आज आर्टिकल 370 का दे एंड हो चुका है अगर कश्मीर में नहीं भारत को बाटने वालों के मनसूबों में जलन हो रही है आग लगी है साथियों कल राम नवमी का पवित्र त्योहार भी है ये लोग राम मंदिर के लिए भी यही कहते थे बोलते थे कि राम मंदिर बना तो देश में आग लग जाएगी आज हमारा राम मंदिर पूरी दुनिया में भारत का गवरव बढ़ा रहा है अब कुंठा में गिरे ये कॉंग्रेस के लोग गमंडिया गडबंदन के लोग राम मंदिर का अप्मान कर रहे है गमंडिया गडबंदन ने तो सनातन को मिटाने की कसम खा रखी है 26 अप्रिल को आपका वोट इन्हें बताएगा कि सनातन मिटता है या ये लोग रहते है साथियों हमारा सिमानचल बिहार का एक संविजन सिल इलाका है वोट बैंक की राजरीजी करने वालों ने पूर्णिया और सिमानचल को अवैद गुस्पेट का ठिकाना बना कर यहां की सुरक्षा को दाउं पर लगाया है इसका सिकार हमारे दलीद वन्चीद पिछडे और गरीब को होना पड़ा है हमारे दलीद भाईयों के गरों तक को जलाया गया था लेकिन मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूं देश की सुरक्षा से खिलवाड करने वाला हर तत्व सरकार की नजर में है चार जुन का परड़ाम इसी सिमान चल के सुरक्षात तै करेगा और जो लोग राजनितिक भाईदे के लिए C.A.A. का विरोध कर रहे हैं वो भी एक बात जरूर जान ले ये मोदी है ये न डरने वाला है और ना ही जुकने वाला है साथियों आपने वो दोर भी देखा है जब बिहार में जंगल राज था उस समय बिहार के इस इलाके में महा जंगल राज हुआ करता था हिंसा, अराजकता, अफराण और प्रस्टाचार का यहां उद्योग चलता था नितिश जी के नेत्रतों में हमने बहुत मुश्किल से उस दोर को बदला है लेकिन आज एक बार फिर जंगल राज और महा जंगल राज वाले लोग उस दोर की वापस ही चाते हैं इनका एक ही एजंडा है ब्रस्टाचार और लूट हमारे पूर्णिया में कहते हैं न हर बहाए से खर खाए बक्री खाए अचार बाव यह महनत गरिब जंता करे और मलाई यह आरजेडी वाले लूटे मोदी के रहते यह मुम्किन नहीं है इसलिए सब ब्रस्टाचारी के लूट के ठिकाने बचाने के लिए वो अब एक हो रहे हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ यह कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ मैं आपको एक गारंटी देता हूँ अगले पांच साल ब्रस्टाचार के खिलाब और बड़ी कारवाईयों के पांच साल मान के चलिए साथ्यों पुर्णिया से एंडिय उम्मिद्वार श्री संतोष कुमार जी और कटिहार से दुलाल चंद्रक गोश्वामी जी ये हमारे प्रत्यासी है 26 अप्रिल को आपको इसी उत्सा के साथ इने बोट करना है पुर्णिया और कटियार से जीत का रिकॉर्ड बनाना चाहिए बनाओगे गरगर जाओगे पोलिंग बुच जीतोगे पोलिंग बुच जीतना है जीतोगे हर पोलिंग बुच जीतना है जीतोगे अच्छा मेरा एक और काम करोगे मेरा एक काम करोगे करोगे क्या ये मेरा काम है करोगे देखे यहां से जाने के बाद गर गर जाओए और जाकर के सबसों कहिए कि हमारे मोदी जी आये थे उन्होंने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुँचा दोगे देखे मेरा प्रणाम पहुँचेगा तो इस सभी परिवार के लोग मुझे आशिदवाद देंगे और जब परिवार के बुजुर्गों का असित्वाद मिलता है न, तो नई उर्जा मिलती है, नई शक्ती मिलती है, और मैं उसके लिए दोड़ता रहूँगा, आपके लिए दोड़ता रहूँगा, और पहले ही मैंने कहा था, मेरा पल-पल आपके नाम, मेरा पल-पल देश के नाम, और इसलिए मेरा संकल्प है ट्वेंटी फोर बाई सेवन, ट्वेंटी फोर बाई सेवन, और ट्वेंटी फोर्टी सेवन, विक्सित भारत के संकल्प को पुरा करने के लिए, ट्वेंटी फोर बाई सेवन, हर पल आपका, मेरे साथ बोलिए भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, जय माई पुरण देवी, बिशहरी माई की जय, में, मैं बक्त प्रलाद, और महर्ची मही बाबा की, इस पावन धर्ती को नमन करता हूँ, मौरियस सामराज के रूप में, भारत के गवरव को, दूर दूर तक फैलाने वाले, समराट अशोक की, आज जेंती भी है, उनसे प्रिणा लेने वाले, बड़ी संख्या में लोग, आज भाजपा को, अपना आसिरवाद देने आये हैं, एंडिये सरकार की तीसरी पारी को लेकर, पहले से भी जादा उत्सा नजर आ रहा है, आपका ये उत्सा बता रहा है, फिर एक बार, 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 के लिए चार जून चार जून चार जून साथियों आज एंडिये सरकार के लिए वंचित सोसित भर्ग हमारी पहली प्रास्विक्ता है जिसको किसी ने नहीं पूझा हम उसको पूझ रहे हैं एक समय था जब केंद्र की सरकारे बिहार को पिछड़ा कहकर पिछ़ा छुड़ा लेती थी बिहार की सरकारे सिमानचल को पिछड़ा कहकर के पलड़ा जाड़ लेती थी लेकिन हमने सिमानचल और पूर्णिया के पूर्ण विकास को अपना मिशन बनाया है एंडिये सरकार ने सिमानचल के भागे को बदलने के लिए आकांची जीला और अब आकांची ब्लोग ऐसी बहुती महत्वा कांची योजना चलाई आज हमारे पूर्णिया ने देश में सबसे बहतर प्रगति करने वाले आकांची जीलो में अपनी जगर बनाई है मैं इसके लिए पूर्णिया के लोगों को बहुत बहुत बदाई देता हूँ साथियों आपका उच्छा अद्भूत है ऐसा उच्छा बहुत कम ही देखने को मिलता है लेकिन अगर आपका उच्छा मेरी आवाज पहुंचने ही नहीं देगा तो फिर इस सभा का फाइदा क्या होगा तो मेरी बात वहाँ बैठे लोग सुन सके इसलिए मेरी आपसे प्रांचना है कि आपके नारे आपके उच्छा को थोड़ा नीचे करें सा अच्छा होगा करेंगे मेरी बात को मेरी बात को मानेंगे पक्का मानेंगे बिहार के लोग इतने बढ़िया है यहां के नवजवान इतने बढ़िया है कि मेरी हर बात को स्विकार करते हैं यह मेरा सवभाग यह है साथियों बिहार और पुर्णिया के पास सामर्थ की कभी कमी नहीं थी हमारे बिहार का किसान भरपूर मक्का उत्वादन करता है बिहार में जूट और मखाने की खेती भी खूब होती है पिछले दस वर्षों में हमने जूट की MSP को बढ़ा कर दो गुना किया है बिहार का 20 प्रतिशत मक्काना अकेले पुर्णिया के किसान ही पैदा करते हैं हमने आपके इस सामर्थ को फूच्छान दिया नतीजा ये हुआ कि आपने मक्काना के सीड प्रोडक्शन को करीब दो गुना कर दिया आज अंडिये सरकार मक्काने को सूपर फूड के रुप में प्रमोट कर रही है मोटे अनाज यानि स्री अन्न की तो मोदी ने पूरी दुनिया में मार्केटिंग की है आपने जी ट्वेंटी में देखा होगा मोदी ने दुनिया के बड़े बड़े राख्पती प्रदान मंत्री को स्री अन्न मोटा अनाज खिलाया कहा कि हमारे छोटे किसानों की मेहनत है इसमें अम मोटा अनाज गरीब का खाना ने अमीरों का खाना बन रहा है इसका फाइदा सीधे हमारे किसानों तक पहुंच रहा है मक्के को भी मुनाफे की फसल मनाने के लिए हमारी सरकार ने MSP पर खरीद बढ़ाई और अब तो मक्के से एथनल भी बनाया जा रहा है देश का पहला पूरे भारत का पहला ग्रीन फिल्ड एथनल प्लांट पूर्णिया में लगाया गया है हमारे नितिश जी ने ही इसका उद्गाटन किया था साथियों क्रिशी और उद्गोग के इन अवसरों को गती देने के लिए पूर्णिया में रेल और रोड के इंफ्रसेक्टर को भी आधुनिक बनाया जा रहा है कुछ समय पहले ही मैंने कटिहार जोगवानी रेल सेक्शन के विद्ध्यूती करन लोकारपन किया था हमारी सरकार सिमानचल में अच्छी सडकों का निर्मान भी करवा रही है और अब तो वो दिन धूर नहीं जब पूर्णिया में हवाई जहाज भी उतरेगी हमारी सरकार सिमानचल में बंदे भारत नमो भारत जैसी तेनों के जरिये कनेक्टिविटी बढ़ाने और बहतर स्वास्पस्विदाओं के लिए भी काम करेंगी साथियों मोदी के लिए आपके सपने ही मोदी का संकल्प है इसलिए गाउ गरीब दलीट बंचीट दसकों से जिन समस्याओं से जूज रहे थे मोदी ने दस साल में उनका समाधान दिया है देश के पचीश करोड गरीबी से बहार तब आये जब हमने दिन रात उनके लिए मेहनत की देश के चार करोड गरीबों को पी-एम आवा तब मिला ज़ा आपने मोदी को सेवा करने का आशिरवाद दिया देश के पचास करोड से ज़्यादा दली तो बंची तो गरीबों का बैंक में खाता तब खुला जब आपने मोदी को आशिवाद दे करके सेवा करने का मोका दिया करोडों मातों बैनों को चुले के दुए से मुक्तितम मिली जब मोदी ने उजवला सिलिंडर दे कर उनकी सूध ली देश के ग्यारा करोड परिवारों तक पहली बार पाइप से पानी तब पहुँचा जब मोदी ने हर गर जल को अपना मिशन बढाया आज ग्यारा करोड छोटे किसानों के खातों में किसान सम्मान निजी भी एंडिये सरकार ही भेज रही है इन योजनाओं का बहुत बड़ा लाब हमारे तत्मा समाच महलदार समाच और रशीदेव समाच के मेरे परिजनों को भी हुआ है लेकिन साथियों मोधी इतने से संतूस्ट नहीं है जो काम हुआ है न वो तो ट्रेलर है ट्रेलर अभी हमें पूर्णिया को सिमांचल को बिहार को और पूरे हिंदुस्तान को बहुत आगे लेकर जाना है कई बार लोग पूतते हैं कि मोधी के लिए समाच के आखरी पाइदान पर खड़ा व्यक्ति हमारा दलीत पिछरा आदिवासी ये इतनी प्रास्विक्ता क्यों है ये समाच मोधी की प्रास्विक्ता इसलिए है क्योंकि यही समाच सबसे जादा गरीबी से प्रभावित है और मोधी गरीबी से ही निकल कर आपके बीच आया है मोधी के उपर अपने इस समाच का बाबा साब का और उनके सम्विधान का बहुत बड़ा कर्ज है इसलिए हमारी सरकार ने सम्विधान को एक स्रद्धा का स्थान मिले सम्विधान को आस्था का स्थान मिले सम्विधान के प्रती देश का प्रत्य व्यक्ति समर्पित हो सम्विधान की भावना को हर देश वासी तक कुटाने के लिए लगातार काम किया है हमारी ही सरकार ने देश में सम्विधान दिवस मनाने की शुरुवात की आज बाबा साब के सम्विधान को सेलिब्रेट करने के लिए बच्चों के स्कूलों से लेकर सुप्रिम कौर्ट और संसत्तक में कारिकम किये जाते हैं और ये वर्ष तो बहुत विशेष है इस साल सम्विधान के 75 वर्ष की शुरुवात हो रही है जैसे हमने आजादी के 75 वर्ष पर आजादी का अमृत महुत्सों मनाया इसी तरह इस वर्ष हमें सम्विधान के 75 वर्ष का पर्वम मनाना है हमने ताय किया है हम देश के कौने कौने में बाबा साब के सम्विधान की भावना को लेकर जाएंगे देश की युवापुईडी को देश की गवरवसाली सम्विधान के निर्मान की प्रक्डिया उसके अध्याएं उसका महत्वा बताएंगे लेकिन दूसरी तरफ वो लोग हैं जिनोंने आपात काल में सम्विधान को रद करने सम्विधान को बंदग बनाने और सम्विधान को तोड़ने मरोडने का काम किया था हमें याद रखना है जो लोग सत्तावर सरकार को एक परिवार की मुठ़्ी में रखना चाहते हैं सम्विधान उनकी आँखों में हमेशा खटकता है इसलिए अब ये लोग सम्विधाने की व्यवस्ता से हुए चुनाव के नतीजों को अस्विकार करने की दमकी देने लगे है लेकिन इनके मनसुबे कामयाब न हो सम्विधान दलीत पिछडा आदिवासी की ताकत बना रहे इसके लिए हमें एक जूट होकर साथ खड़े रहना है साथियों अगले पांच वरसों के कामकायद के लिए बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया है इस संकल्प पत्र में मोदी ने गारंटी दी है देश के सभी जरुवत बंदों को आगे भी फ्री राशन मुप्त राशन मिलता रहेगा मोदी ने गारंटी दी है गरीब दलीद बंचित के कल्यान से जुड़ी योजनाओं को हम हर जरुरत मन तक लेकर जाएंगे हमारी सरकार तीन करोड नए पक्के घर बनाएगी देश में सत्तर साल से अधिक उम्रके सभी बुजुर्गों को मुप्त इलाज की जिम्मेदारी भी सरकार उठाएगी आप अपने परिवार में अपने बुजुर्गों को कह दीजिए अब वो बिमारी को छुपाए नहीं अगर कोई तकलीब है तो मोदी बैठा है ये मोदी की गारंटी है साथियों पिछले दस वर्सों में NDA सरकार ने वो काम किये हैं जिने पहले असंभव माने जाते से आज हर कोई कह रहा है बड़े कामों का दम सिरफ बाजपा के पास है NDA के पास है आपको याद होगा पहले अडोस पडोस के देश यहां हमला करके चले जाते थे सीमा पर हमारे जवानों की आए दिन सहादत होती थी आप लोगों को दुख के साथ ही गुस्षा भी आता था आपका मन करता था ना की इने घर में गुस कर मारो मोदी ने आपकी इच्छा का पालन किया और इसका नतीजा क्या हुआ जो देश हमें आखे दिखाता था वो कटोरा लेकर ये भटक रहा है साथियों दसकों से देश में लोग मांग कर रहे थे कि कश्वीर में अलग जंडा अलग सम्विदान नहीं चलना चाहिए जो लोग दिन रात सम्विदान के नाम पर हम को गालिया देते हैं न इतने दसकों तक उन्होंने राज किया आजादी के बाद उनके हाथ में सत्ता आई अब तक आई लेकिन उनमें हिम्मत नहीं थी कि बाबा साब आम बेड़ करके सम्विदान को जम्मू कश्मिर में लागू कर पाएं बाबा साब का सम्विदान वहाँ लागू नहीं होता था ये मोदी है जो सम्विदान को समर्पित है आज जम्मू कश्मिर में भी आन बान शान के साथ हमारा सम्विदान लागू हो गया कश्मीर से आपकी इच्छाथी 370 हटनी चाहिए तो ये गमंड या गडबंदन वाले क्या कहते थे ये कहते थे कि 370 हटी तो कश्मीर में आग लग जाएगी आज आर्टिकल 370 का दे एंड हो चुका है अगर कश्मीर में नहीं भारत को बाटने वालों के मनसूबों में जलन हो रही है आग लगी है साथियों कल राम नवमी का पवित्र त्योहार भी है ये लोग राम मंदिर के लिए भी यही कहते थे बोलते थे कि राम मंदिर बना तो देश में आग लग जाएगी आज हमारा राम मंदिर पूरी दुनिया में भारत का गवरव बड़ा रहा है अब कुंठा में गिरे ये कॉंग्रेस के लोग गमन्डिया गडबंदन के लोग राम मंदिर का अप्मान कर रहे हैं गमन्डिया गडबंदन ने तो सनातन को मिटाने की कसम खा रखी है 26 अप्रिल को आपका वोट इने बताएगा कि सनातन मिटता है या ये लोग रहते हैं साथियों हमारा सिमानचल बिहार का एक संवेजन सिल इलाका है वोट बैंक की राज रिज़ी करने वालों ने पूर्णिया और सिमानचल को अवैद गुश्पेट का ठिकाना बना कर यहां की सुरक्षा को दाउं पर लगाया है इसका सिकार हमारे दलीत बन्चीत पिछडे और गरीब को होना पड़ा है हमारे दलीत बाईयों के गरों तक को जलाया गया था लेकिन मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूँ देश की सुरक्षा से खिलवाड करने वाला हर तत्व सरकार की नजर में है चार जुन का परड़ाम इसी सिमान चलकी सुरक्षा ताय करेगा और जो लोग राजनितिक फायदे के लिए C.A.A. का विरोध कर रहे हैं वो भी एक बाद जरूर जान ले ये मोदी है ये न डरने वाला है और ना ही जुकने वाला है साथियों आपने वो दोर भी देखा है जब बिहार में जंगल राज था उस समय बिहार के इस इलाके में महा जंगल राज हुआ करता था हिंसा, अराजकता, अफरान और प्रस्टाचार का यहां उद्योग चलता था नितिश जी के नेत्रत्व में हमने बहुत मुश्किल से उस दोर को बदला है लेकिन आज एक बार फिर जंगल राज और महा जंगल राज वाले लोग उस दोर की वापस ही चाते हैं इनका एक ही एजंडा है ब्रस्टाचार और लूट हमारे पूर्णिया में कहते हैं न हर बहाए से खर खाए बक्री खाए अचार भाव ये महनत गरीब जंगता करे और मलाई ये आरजेडी वाले लूटे मोदी के रहते ये मुम्किन नहीं है इसलिए सब ब्रस्टाचारी के लूट के ठिकाने बचाने के लिए वो अब एक हो रहे हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ ये कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ मैं आपको एक गारंटी देता हूँ अगले पांच साल ब्रस्टाचार के खिलाब और बड़ी कारवाईयों के पांच साल मान के चलिए साथियों पुर्णिया से एंडिय उम्मिद्वार श्री संतोष कुमार जी संतोष कुमार जी और कटिहार से दुलाल चंद्रक गोश्वामी जी ये हमारे प्रत्यासी है 26 अप्रिल को आपको इसी उत्सा के साथ इने बोट करना है पुर्णिया और कटियार से जीत का रिकॉर्ड बनाना चाहिए बनाओगे गर-गर जाओगे पोलिंग बुच जीतोगे पोलिंग बुच जितना है जीतोगे हर पोलिंग बुच जितना है जीतोगे अच्छा मेरा एक और काम करोगे मेरा एक काम करोगे करोगे क्या ये मेरा काम है करोगे देखिए यहां से जाने के बाद गर गर जाईए और जाकर के सबसों कहिए कि हमारे मोदी जी आये थे उन्होंने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुँचा दोगे देखिए मेरा प्रणाम पहुँचेगा तो इस सभी परिवार के लोग मुझे आशिदवाद देंगे और जब परिवार के बुजुर्गों का आशिदवाद मिलता है न तो नई उर्जा मिलती है नई शक्ति मिलती है और मैं उसके लिए दोड़ता रहूंगा आपके लिए दोड़ता रहूंगा और पहले ही मैंने कहा था मेरा पल पल आपके नाम मेरा पल पल देश के नाम और इसलिए मेरा संकल्प है 24 by 7 24 by 7 और 2047 विक्सित भारत के संकल्प को पुरा करने के लिए 24 by 7 हर पल आपका मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की जय माई पुरन देवी बिशहरी माई की जय मैं बक्त प्रलाट और महर्ची मही बाबा की इस पावन धर्ती को नमन करता हूं मौरियस सामराज के रूप में भारत के गवरव को दूर दूर तक फैलाने वाले समराट अशोक की आज जैनती भी है उनसे प्रिना लेने वाले बड़ी संख्या में लोग आज भाजपा को अपना आसिरवाद देने आए है NDA सरकार की तीसरी पारी को लेकर पहले से भी ज़्यादा उत्सा नजर आ रहा है आपका ये उत्सा बता रहा है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार विक्सित भारत के लिए चार जून चार जून चार जून साथियों आज NDA सरकार के लिए वंचित सोसित भर्ग हमारी पहली प्रात्विक्ता है जिसको किसी ने नहीं पूछा हम उसको पूज रहे हैं एक समय था जब केंद्र की सरकारें बिहार को पिछडा कहकर पिछा छुडा लेती थी बिहार की सरकारें सिमानचल को पिछडा कहकर के पलड़ा जाड लेती थी लेकिन हमने सिमानचल और पूर्णिया के पूर्ण विकास को अपना मिशन बनाया है एंडिये सरकार ने स्रीमान चल के भागे को बदलने के लिए आकांग्षी जीला और अब आकांग्षी ब्लोग ऐसी बहुत ही महत्वा कांग्षी योजना चलाई आज हमारे पुर्णिया ने देश में सबसे बहतर प्रगति करने वाले आकांग्षी जीलो में अपनी जगर बनाई है मैं इसके लिए पुर्णिया के लोगों को बहुत बहुत बदाई देता हूँ साथियों आपका उच्छा अद्भूत है ऐसा उच्छा बहुत कम ही देखने को मिलता है लेकिन अगर आपका उच्छा मेरी आवाज पहुँचने ही नहीं देगा तो फिर इस सभा का फाइदा क्या होगा तो मेरी बात वहां बैठे लोग सुन सके इसलिए मेरी आपसे प्रार्शना है कि आपके नारे आपके उच्छा को थोड़ा नीचे करें सा अच्छा होगा करेंगे मेरी बात को मेरी बात को मानेंगे पक्का मानेंगे बिहार के लोग इतने बढ़िया है यहां के नवजवान इतने बढ़िया है कि मेरी हर बात को स्विकार करते हैं ये मेरा सवभाग्य है साथियों बिहार और पुर्णिया के पास सामर्थ की कभी कमी नहीं थी हमारे बिहार का किसान भरपूर मक्का उत्वादन करता है बिहार में जूट और मखाने की खेती भी खूब होती है पिछले दस वर्सों में हमने जूट की MSP को बढ़ा कर दो गुना किया है बिहार का 20 प्रतिशत मखाना अकेले पुर्णिया के किसान ही पैदा करते हैं हमने आपके इस सामर्त को फ्रोचान दिया नतीजा ये हुआ कि आपने मखाना के सीड प्रोडक्शन को करीब दो गुना कर दिया आज अंडिये सरकार मखाने को सूपर फूड के रुप में प्रमोट कर रही है मोटे अनाज यानि स्री अन्न की तो मोदी ने पूरी दुनिया में मार्केटिंग की है आपने जी ट्वेंटी में देखा होगा मोदी ने दुनिया के बड़े बड़े राध्पती प्रदान मंत्री को स्री अन्न मोटा अनाज खिलाया कहा कि हमारे छोटे किसानों की मेहनत है इसमें अम मोटा अनाज गरीब का खाना नहीं अमीरों का खाना बन रहा है इसका फाइदा सीधे हमारे किसानों तक पहुंच रहा है मक्के को भी मुनाफे की फसल मनाने के लिए हमारी सरकार ने MSP पर खरीद बड़ाई और अब तो मक्के से एथनोल भी बनाया जा रहा है देश का पहला पूरे भारत का पहला ग्रीन फिल्ड एथनोल प्लांट पूर्णिया में लगाया गया है हमारे नितिश जी ने ही इसका उद्गाटन किया था साथियों क्रिशी और उद्योग के इन आउसरों को गती देने के लिए पूर्णिया में रेल और रोड के इंफ्रास्रेक्टर को भी आधुनिक बनाया जा रहा है कुछ समय पहले ही मैंने कटिहार जोगवानी रेल स्रेक्शन के विद्यूति करन लोकारपन किया था हमारी सरकार सिमान चल में अच्छी सडकों का निर्मान भी करवा रही है और अब तो वो दिन धूर नहीं जब पूर्णिया में हवाई जहाज भी उतरेगी हमारी सरकार सिमान चल में बंदे भारत नमो भारत जैसी टेनों के जरिये कनेक्टिविटी बढ़ाने और बहतर स्वास्पस्विदाओं के लिए भी काम करेंगी साथियों मोदी के लिए आपके सपने ही मोदी का संकल्प है इसलिए गाव गरीब दलीट बंचीट दसकों से जिन समस्याओं से जूज रहे थे जब आपने मोदी को सेवा करने का आशिरवाद दिया देश के पचास करोड से जादा दलीतों वंचीतों गरीबों का बैंक में खाता तब खुला जब आपने मोदी को आशिवाद दे करके सेवा करने का मोका दिया करोडों माताओं बेनों को चूले के दुए से मुक्तितम मिली जब मोदी ने उजवला सिलिंडर दे कर उनकी सूद ली देश के ग्यारा करोड परिवारों तक पहली बार पाइप से पानी तब पहुँचा जब मोदी ने हर गर जल को अपना मिशन बढाया आज ग्यारा करोड छोटे किसानों के खातों में किसान सम्मान निजी भी NDA सरकार ही भेज रही है इन योजनाओं का बहुत बड़ा लाप हमारे तत्मा समाच महलदार समाच और रशीदेव समाच के मेरे परिजनों को भी हुआ है लेकिन साथियों मोदी इतने से संतूस्ट नहीं है जो काम हुआ है न वो तो ट्रेलर है ट्रेलर अभी हमें पूर्णिया को सिमान्चल को बिहार को और पूरे हिंदुस्तान को बहुत आगे लेकर जाना है कई बार लोग पूदते हैं कि मोदी के लिए समाच के आखरी पाइदान पर खड़ा व्यक्ति हमारा दलीत पिछरा आदिवासी ये इतनी प्रात्विक्ता क्यों है ये समाच मोदी की प्रात्विक्ता इसलिए है क्योंकि यही समाच सबसे जादा गरीबी से प्रभावित है और मोदी गरीबी से ही निकल कर आपके बीच आया है मोदी के उपर अपने इस समाच का बाबा साब का और उनके सम्विधान का बहुत बड़ा कर्ज है इसलिए हमारी सरकार ने सम्विधान को एक स्रद्धा का स्थान मिले सम्विधान को आस्ता का स्थान मिले सम्विधान के प्रती देश का प्रत्यक व्यक्ति समर्पित हो सम्विधान की भावना को हर देश वासी तक कुंताने के लिए लगातार काम किया है हमारी ही सरकार ने देश में सम्विधान दिवस मनाने की शुरुवात की आज बाबा साब के सम्विधान को सेलिब्रेट करने के लिए बच्चों के स्कूलों से लेकर सुप्रिम कौर्ट और संसत्तक में कारिकम किये जाते हैं और ये वर्ष तो बहुत विशेथ हैं इस साल सम्विधान के 75 वर्ष की शुरुवात हो रही है जैसे हमने आजादी के 75 वर्ष पर आजादी का अमरुत महुच्व मनाया इसी तरह इस वर्ष हमें सम्विधान के 75 वर्ष का पर्वम मनाना है हमने ताय किया है हम देश के कौने कौने में बाबा साब के सम्मिदान की भावना को लेकर जाएंगे देश की युवापुईडी को देश की गवरवसाली सम्मिदान के निर्मान की प्रक्डिया उसके अध्याएं उसका महत्वा बताएंगे लेकिन दूसरी तरफ वो लोग हैं जिनोंने आपातकाल में सम्मिदान को रद करने सम्मिदान को बंदग बनाने और सम्मिदान को तोड़ने मरोडने का काम किया था हमें याद रखना है जो लोग सत्तावर सरकार को एक परिवार की मुठी में रखना चाहते हैं सम्विधान उनकी आँखों में हमेशा खटकता है इसलिए अब ये लोग सम्विधाने की व्यवस्ता से हुए चुनाव के नतीजों को अस्विकार करने की दमकी देने लगे है लेकिन इनके मनसुबे काम्याब न हो सम्विधान दलीत पिछडा आदिवासी की ताकत बना रहे इसके लिए हमें एक जूट होकर साथ खड़े रहना है साथियों अगले पांच वर्सों के कामकायद के लिए बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया है इस संकल्प पत्र में मोदी ने गारंटी दी है देश के सभी जरुरत बंदों को आगे भी फ्री राशन मुप्त राशन मिलता रहेगा मोदी ने गारंटी दी है गरीब दलीत बंचित के कल्यान से जुड़ी योजनाओं को हम हर जरुरत मन तक लेकर जाएंगे हमारी सरकार तीन करोड नए पक्के घर बनाएगी देश में सत्तर साल से अधिक उम्र के सभी बुजुर्गों को मुप्त इलाज की जिम्मेदारी भी सरकार उठाएगी आप अपने परिवार में अपने बुजुर्गों को कह दीजिए अब वो बिमारी को छुपाए नहीं अगर कोई तकलीब है तो मोदी बैठा है ये मोदी की गारंटी है साथ्यों पिछले दस वर्सों में NDA सरकार ने वो काम किये हैं जिने पहले असंभव माने जाते से आज हर कोई कह रहा है बड़े कामों का दम सिरफ बाजपा के पास है NDA के पास है आपको याद होगा पहले अडोस पडोस के देश यहां हमला करके चले जाते से सीमा पर हमारे जवानों की आए दिन सहादत होती थी आप लोगों को दुख के साथ ही गुश्य भी आता था आपका मन करता था ना की इने घर में गुश कर मारो मोदी ने आपकी इच्छा का पालन किया और इसका नतीजा क्या हुआ जो देश हमें आँखे दिखाता था वो कटोरा लेकर ये भटक रहा है साथियों दसकों से देश में लोग मांग कर रहे थे कि कश्वीर में अलग जंडा अलग सम्विदान नहीं चलना चाहिए जो लोग दिन रात सम्विदान के नाम पर हमको गालिया देते हैं न इतने दसकों तक उन्होंने राज किया आजादी के बाद उनके हाथ में सत्ता आई अब तक आई लेकिन उनमें हिम्मत नहीं थी कि बाबा साब आम बेड़ करके सम्विदान को जम्मू कश्मिर में लागू कर पाएं बाबा साब का सम्विदान वहाँ लागू नहीं होता था ये मोदी है जो सम्विदान को समर्पित है आज जम्मू कश्मिर में भी आन बान शान के साथ हमारा सम्विदान लागू हो गया कश्मीर से आपकी इच्छाथी 370 हटनी चाहिए तो ये गमंड या गडबंदन वाले क्या कहते थे ये कहते थे कि 370 हटी तो कश्मीर में आग लग जाएगी आज आर्टिकल 370 का दे एंड हो चुका है अगर कश्मीर में नहीं भारत को बाटने वालों के मनसूबों में जलन हो रही है आग लगी है साथियों कल राम नवमी का पवित्र त्योहार भी है ये लोग राम मंदिर के लिए भी यही कहते थे बोलते थे कि राम मंदिर बना तो देश में आग लग जाएगी आज हमारा राम मंदिर पूरी दुनिया में भारत का गवरव बढ़ा रहा है अब कुंठा में गिरे ये कॉंग्रेस के लोग गमंडिया गडबंदन के लोग राम मंदिर का अप्मान कर रहे हैं गमंडिया गडबंदन ने तो सनातन को मिटाने की कसम खा रखी है 26 अप्रिल को आपका वोट इन्हें बताएगा कि सनातन मिटता है या ये लोग रहते हैं साथियों हमारा सिमान्चल बिहार का एक संवेजन सिल इलाका है वोट बैंक की राजनी दिकरने वालों ने पूर्णिया और सिमान्चल को अवैद गुष्पेट का ठिकाना बना कर यहां की सुरक्षा को दाउं पर लगाया है इसका सिकार हमारे दलीत बन्चीत पिछडे और गरीब को होना पड़ा है हमारे दलीत भाईयों के गरों तक को जलाया गया था लेकिन मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूँ देश की सुरक्षा से खिलवाड करने वाला हर तत्व सरकार की नजर में है चार जुन का परड़ाम इसी सिमान चल के सुरक्षा ताय करेगा और जो लोग राजनितिक भाईदे के लिए C.A.A. का विरोध कर रहे हैं वो भी एक बाद जरूर जान ले ये मोदी है ये न डरने वाला है और ना ही जुकने वाला है साथियों आपने वो दोर भी देखा है जब बिहार में जंगल राज था उस समय बिहार के इस इलाके में महा जंगल राज हुआ करता था हिंसा, अराजकता, अफरान और प्रस्टाचार का यहां उद्योग चलता था नितिश जी के नेत्रतों में हमने बहुत मुश्किल से उस दोर को बदला है लेकिन आज एक बार फिर जंगल राज और महा जंगल राज वाले लोग उस दोर की बापस ही चाहते हैं इनका एक ही एजंडा है ब्रस्टाचार और लूट हमारे पूर्णिया में कहते हैं न हर बहाए से खर खाए बक्री खाए अचार भाव ये महनत गरिब जंता करे और मलाई ये आरजेडी वाले लूटे मोदी के रहते ये मुम्किन नहीं है इसलिए सब ब्रस्टाचारी के लूट के ठिकाने बचाने के लिए वो अब एक हो रहे हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ ये कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ मैं आपको एक गारंटी देता हूँ अगले पांच साल ब्रस्टाचार के खिलाब और बड़ी कारवाईयों के पांच साल मान के चलिए साथियों पुर्णिया से एंडिये उमिद्वार श्री संतोष कुमार जी संतोष कुमार जी और कटिहार से दुलाल चंद्रक गोश्वामी जी ये हमारे प्रत्यासी है 26 अप्रिल को आपको इसी उत्सा के साथ इने बोट करना है पुर्णिया और कटियार से जीत का रिकॉर्ड बनाना चाहिए बनाओगे गर-गर जाओगे पोलिंग बुद्ध जीतोगे पोलिंग बुद्ध जितना है जीतोगे हर पोलिंग बुद्ध जितना है जीतोगे अच्छा मेरा एक और काम करोगे मेरा एक और काम करोगे करोगे क्या ये मेरा काम है करोगे देखिए यहां से जाने के बाद गर गर जाईए और जाकर के सबसों कहिए कि हमारे मोदी जी आये थे उन्होंने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुँचा दोगे देखिए मेरा प्रणाम पहुँचेगा तो सभी परिवार के लोग मुझे आशिदवाद देंगे और जब परिवार के बुजुर्गों का आशिदवाद मिलता है न तो नई उर्जा मिलती है नई शक्ति मिलती है और मैं उसके लिए दोड़ता रहूंगा आपके लिए दोड़ता रहूंगा और पहले ही मैंने कहा था मेरा पल पल आपके नाम मेरा पल पल देश के नाम और इसलिए मेरा संकल्प है 24 by 7 24 by 7 for 2047 विक्षित भारत के संकल्प को पुरा करने के लिए 24 by 7 हर पल आपका मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की जय माई पुरन देवी बिशहरी माई की जय मैं बक्त प्रलाट और महर्ची मही बाबा की इस पावन धर्ती को नमन करता हूं मौरियस सामराज के रूप में भारत के गवरव को दूर दूर तक फैलाने वाले समराट अशोक की आज जेंती भी है उनसे प्रिणा लेने वाले बड़ी संख्या में लोग आज भाजपा को अपना आसिरवाद देने आये हैं NDA सरकार की तीसरी पारी को लेकर पहले से भी ज़्यादा उत्सा नजर आ रहा है आपका ये उत्सा बता रहा है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार विश्चित भारत के लिए चार जून चार जून चार जून साथियों एक समय था जब केंद्र की सरकारे बिहार को पिछड़ा कहकर पिछा छुड़ा लेती थी लेकिन हमने सिमांचल और पूर्णिया के पूर्ण विकास को अपना मिशन बनाया है एंडिये सरकार ने सिमांचल के भागे को बदलने के लिए आकांची जीला और अब आकांची ब्लोग ऐसी बहुत ही महत्वा कांची योजना चलाई आज हमारे पूर्णिया ने देश में सबसे बहतर प्रगति करने वाले आकांची जीलो में अपनी जगर बनाई है मैं इसके लिए पूर्णिया के लोगों को बहुत बहुत बदाई देता हूँ साथियों आपका उच्छा अद्भूत है ऐसा उच्छा बहुत कम ही देखने को मिलता है लेकिन अगर आपका उच्छा मेरी आवाज पहुंचने ही नहीं देगा तो फिर इस सभा का फाइदा क्या होगा तो मेरी बात वहाँ बैठे लोग सुन सके इसलिए मेरी आपसे प्रांथना है कि आपके नारे आपके उच्छा को थोड़ा नीचे करें से अच्छा होगा करेंगे मेरी बात को मेरी बात को मानेंगे पका मानेंगे बिहार के लोग इतने बढ़िया है यहां के नवजवान इतने बढ़िया है कि मेरी हर बात को स्विकार करते हैं यह मेरा सवभाग यह है साथियों बिहार और पुर्णिया के पास सामर्थ की कभी कमी नहीं थी हमारे बिहार का किसान भरपूर मक्का उत्वादन करता है बिहार में जूट और मखाने की खेती भी खूब होती है पिछले दस वर्सों में हमने जूट की MSP को बढ़ा कर दो गुना किया है बिहार का 20 प्रतिशत मकाना अकेले पूर्णिया के किसान ही पैदा करते हैं हमने आपके इस सामर्थ को फ्रोच्छान दिया नतीजा ये हुआ कि आपने मकाना के सीड प्रोडक्शन को करीब दो गुना कर दिया आज अंडिये सरकार मकाने को सूपर फूर्ड के रुप में प्रमोट कर रही है मोटे अनाज यानि स्री अन्न की तो मोटी ने पूरी दुनिया में मार्केटिंग की है आपने जी ट्वेंटी में देखा होगा मोटी ने दुनिया के बड़े बड़े राखपती प्रदान मंत्री को स्री अन्न मोटा अनाज खिलाया कहा कि हमारे छोटे किसानों की मेहनत है इसमें अम मोटा अनाज गरीब का खाना है अमीरों का खाना बन रहा है इसका फाइदा सीधे हमारे किसानों तक पहुंच रहा है मक्के को भी मुनाफे की फसल मनाने के लिए हमारी सरकार ने MSP पर खरीद बड़ाई और अब तो मक्के से एथनल भी बनाया जा रहा है देश का पहला पूरे भारत का पहला ग्रीन फिल्ड एथनल प्लांट पूर्णिया में लगाया गया है हमारे नितिश जी ने ही इसका उद्गाटन किया था साथियों क्रिशी और उद्गोग के इन आउसरों को गती देने के लिए पूर्णिया में रेल और रोड के इंफ्रास्रेक्टर को भी आधुनिक बनाया जा रहा है कुछ समय पहले ही मैंने कटिहार जोगवानी रेल सेक्शन के विद्ध्यूती करन लोकारपन किया था हमारी सरकार सिमानचल में अच्छी सडकों का निर्मान भी करवा रही है और अब तो वो दिन धूर नहीं जब पूर्णिया में हवाई जहाज भी उतरेगी हमारी सरकार सिमानचल में बंदे भारत नमो भारत जैसी तेनों के जरिये कनेक्टिविटी बढ़ाने और बहतर स्वास्पस्विदाओं के लिए भी काम करेंगी साथियों मोदी के लिए आपके सपने ही मोदी का संकल्प है इसलिए गाव गरीब दलीट बंचीट दसकों से जिन समस्याओं से जूज रहे थे मोदी ने दस साल में उनका समाधान दिया है देश के पचीश करोड गरीबी से बहार तब आए जब हमने दिन रात उनके लिए मेहनत की देश के चार करोड गरीबों को पी-एम आवा तब मिला ज़ा आपने मोदी को सेवा करने का आशिरवाद दिया देश के पचास करोड से ज़्यादा दली तो बंची तो गरीबों का बैंक में खाता तब खुला जब आपने मोदी को आशिवाद दे करके सेवा करने का मोका दिया करोडों माताओं बैनों को चुले के दुए से मुक्तितम मिली जब मोदी ने उजवला सिलिंडर दे कर उनकी सूध ली देश के ग्यारा करोड परिवारों तक पहली बार पाइप से पानी तब पहुचा जब मोदी ने हर गर जल को अपना मिशन बढाया आज ग्यारा करोड छोटे किसानों के खातों में किसान सम्मान निजी भी एंडिये सरकार ही भेज रही है इन योजनाओं का बहुत बड़ा लाप हमारे तत्मा समाच महलदार समाच और रशीदेव समाच के मेरे परिजनों को भी हुआ है लेकिन साथियों मोदी इतने से संतूस्ट नहीं है जो काम हुआ है न वो तो ट्रेलर है ट्रेलर अभी हमें पूर्णिया को, सिमान्चल को, बिहार को और पूरे हिंदुस्तान को बहुत आगे लेकर जाना है कई बार लोग पूदते हैं कि मोदी के लिए समाच के आखरी पाइदान पर खड़ा व्यक्ति हमारा दलीत, पिछरा, आदिवासी ये इतनी प्रात्विक्ता क्यों है ये समाच मोदी की प्रात्विक्ता इसलिए है क्योंकि यही समाच सबसे जादा गरीबी से प्रभावित है और मोदी गरीबी से ही निकल कर आपके बीच आया है मोदी के उपर अपने इस समाच का बाबा साब का और उनके सम्विधान का बहुत बड़ा कर्ज है इसलिए हमारी सरकार ने सम्विधान को एक स्रद्धा का स्थान मिले सम्विधान को आस्ता का स्थान मिले सम्विधान के प्रती देश का प्रत्यक व्यक्ति समर्पित हो सम्विधान की भावना को हर देश वासी तक कुटाने के लिए लगातार काम किया है हमारी ही सरकार ने देश में सम्विधान दिवस मनाने की शुरुवात की आज बाबा साब के सम्विधान को सेलिब्रेट करने के लिए बच्चों के स्कूलों से लेकर सुप्रिम कौर्ट और संसत्तक में कारिकम किये जाते हैं और ये वर्ष तो बहुत विशेथ हैं इस साल सम्विधान के 75 वर्ष की शुदुवात हो रही है जैसे हमने आजादी के 75 वर्ष पर आजादी का अमरुत महुत्सों मनाया इसी तरह इस वर्ष हमें सम्विधान के 75 वर्ष का पर्वम मनाना है हमने तै किया है हम देश के कौने कौने में बाबा साब के सम्विधान की भावना को लेकर जाएंगे देश की युवाप्वीडी को देश की गवरव साली सम्विधान के निर्मान की प्रक्डिया उसके अध्याएं उसका महत्वा बताएंगे लेकिन दूसरी तरफ वो लोग हैं जिनोंने आपातकाल में सम्विधान को रद करने सम्विधान को बंदग बनाने और सम्विधान को तोड़ने मरोडने का काम किया था हमें याद रखना है जो लोग सत्तावर सरकार को एक परिवार की मुठ़्ी में रखना चाहते हैं सम्विधान उनकी आँखों में हमेशा खटकता है इसलिए अब ये लोग सम्विधान एक व्यवस्ता से हुए चुनाव के नतीजों को अस्विकार करने की दमकी देने लगे है लेकिन इनके मनसुबे काम्याब न हो सम्विधान दलीत पिछडा आदिवासी की ताकत बना रहे इसके लिए हमें एक जूट होकर साथ खड़े रहना है साथियों अगले पांच वर्सों के कामकायद के लिए बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया है इस संकल्प पत्र में मोदी ने गारंटी दी है देश के सभी जरुवत बंदों को आगे भी फ्री राशन मुप्त राशन मिलता रहेगा मोदी ने गारंटी दी है गरीब बलीद बंचित के कल्यान से जुड़ी योजनाओं को हम हर जरुरत मन तक लेकर जाएंगे हमारी सरकार तीन करोड नए पक्के घर बनाएगी देश में सत्तर साल से अधिक उम्रके सभी बुजूर्गों को मुप्त इलाज की जिम्मेदारी भी सरकार उठाएगी आप अपने परिवार में अपने बुजूर्गों को कह दीजिए अब वो बिमारी को छुपाए नहीं अगर कोई तकलिब है तो मोदी बैठा है ये मोदी की गारंटी है साथियों पिछले दस वरसों में NDA सरकार ने वो काम किये हैं जिने पहले असंभव माने जाते से आज हर कोई कह रहा है बड़े कामों का दम सिरफ बाजपा के पास है NDA के पास है आपको याद होगा पहले अडोस पडोस के देश मोदी ने आपकी इच्छा का पालन किया और इसका नतीजा क्या हुआ जो देश हमें आखे दिखाता था वो कटोरा लेकर ये भटक रहा है साथियों दसकों से देश में लोग मांग कर रहे थे कि कश्वीर में अलग जन्डा अलग सम्विदान नहीं चलना चाहिए जो लोग दिन रात सम्विदान के नाम पर हमको गालिया देते हैं न इतने दसकों तक उन्होंने राज किया आजादी के बाद उनके हाथ में सत्था आई अब तक आई लेकिन उनमें हिम्मत नहीं थी कि बाबा साब आम बेडर करके सम्विदान को जम्व कश्मिर में लागू कर पाएं बाबा साबका सम्विदान वहाँ लागू नहीं होता था ये मोदी है जो संविधान को समर्पित है आज जम्मो कश्मीर में भी आन बान शान के साथ हमारा संविधान लागू हो गया कश्मीर से आपकी चाथी तीन सो सत्तर हटनी चाहिए तो ये गमंड या गडबंदन वाले क्या कहते थे ये कहते थे कि तीन सो सत्तर हटी तो कश्मीर में आग लग जाएगी आज आर्टिकल 370 का दे एंड हो चुका है अगर कश्मीर में नहीं भारत को बाटने वालों के मनसूबों में जलन हो रही है आग लगी है साथियों कल राम नवमी का पवित्र त्योहार भी है ये लोग राम मंदिर के लिए भी यही कहते थे बोलते थे कि राम मंदिर बना तो देश में आग लग जाएगी आज हमारा राम मंदिर पूरी दुनिया में भारत का गवरव बढ़ा रहा है अब कुंठा में गिरे ये कॉंग्रेस के लोग गमंडिया गडबंदन के लोग राम मंदिर का अप्मान कर रहे है गमंडिया गडबंदन ने तो सनातन को मिटाने की कसम खा रखी है 26 अप्रिल को आपका वोट इन्हें बताएगा कि सनातन मिटता है या ये लोग रहते है साथियों हमारा सिमानचल बिहार का एक संविजन सिल इलाका है वोट बैंक की राज़िजी करने वालों ने पूर्णिया और सिमानचल को अवैद गुस्पेट का ठिकाना बना कर यहां की सुरक्षा को दाउं पर लगाया है इसका सिकार हमारे दलीद वन्चीद पिछडे और गरीब को होना पड़ा है हमारे दलीद भाईयों के गरों तक को जलाया गया था लेकिन मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूं देश की सुरक्षा से खिलवार करने वाला हर तत्व सरकार की नजर में है चार जुन का परड़ाम इसी सिमान चल के सुरक्षात्ताय करेगा और जो लोग राजनितिक भाईदे के लिए C.A.A. का विरोध कर रहे हैं वो भी एक बात जरूर जान ले ये मोदी है ये न डरने वाला है और ना ही जुकने वाला है साथियों आपने वो दौर भी देखा है जब बिहार में जंगल राज था उस समय बिहार के इस इलाके में महा जंगल राज हुआ करता था हिंसा, अराजकता, अफरान और प्रस्टाचार का यहां उद्योग चलता था नितिश जी के नेत्रत्व में हमने बहुत मुश्किल से उस दौर को बदला है लेकिन आज एक बार फिर जंगल राज और महा जंगल राज वाले लोग उस दौर की वापस ही चाहते हैं इनका एक ही एजंडा है ब्रस्टाचार और लूट हमारे पूर्णिया में कहते हैं न हर बहाए से खर खाए बक्री खाए अचार बाव यह महनत गरिब जंता करे और मलाई यह आरजेडी वाले लूटे मोदी के रहते यह मुम्किन नहीं है इसलिए सब ब्रस्टाचारी के लूट के ठिकाने बचाने के लिए वो अब एक हो रहे हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ यह कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ मैं आपको एक गारंटी देता हूँ अगले पांच साल ब्रस्टाचार के खिलाब और बड़ी कारवाईयों के पांच साल मान के चलिए साथ्यों पुर्णिया से एंडिय उम्मिद्वार श्री संतोष कुमार जी संतोष कुमार जी और कटिहार से दुलाल चंद्रक गोस्वामी जी ये हमारे प्रत्यासी है 26 अप्रिल को आपको इसी उत्सा के साथ इने बोट करना है पुर्णिया और कटियार से जीत का रिकॉर्ड बनाना चाहिए बनाओगे गर गर जाओगे पूलिंग बुच जीतोगे पूलिंग बुच जीतना है जीतोगे हर पूलिंग बुच जीतना है जीतोगे अच्छा मेरा एक और काम करोगे मेरा एक काम करोगे करोगे क्या ये मेरा काम है करोगे देखे यहां से जाने के बाद गर गर जाओगे और जाकर के सबसो कहिए कि हमारे मोदी जी आये थे उन्होंने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगे देखके मेरा प्रणाम पहुचेगा तो सभी परिवार के लोग मुझे आशिदवाद देंगे और जब परिवार के बुजुर्गों का असितवाद मिलता है न, तो नई उर्जा मिलती है, नई शक्ती मिलती है, और मैं उसके लिए दोड़ता रहूँगा, आपके लिए दोड़ता रहूँगा, और पहले ही मैंने कहा था, मेरा पल-पल आपके नाम, मेरा पल-पल देश के नाम, और इसलिए मेरा संकल्प है ट्वेंटी फोर बाई सेवन, ट्वेंटी फोर बाई सेवन, और ट्वेंटी फोर्टी सेवन, विक्सीत भारत के संकल्प को पुरा करने के लिए, ट्वेंटी फोर बाई सेवन, हर पल आपका, मेरे साथ बोलिए भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, जय माई पुरण देवी, बिशहरी माई की जय, में, मैं बक्त प्रलाद, और महर्ची मही बाबा की, इस पावन धर्ती को नमन करता हूँ, मौरियस सामराज के रूप में, भारत के गवरव को, दूर दूर तक फैलाने वाले, समराट अशोक की, आज जेंती भी है, उनसे प्रिणा लेने वाले, बड़ी संख्या में लोग, आज भाजपा को, अपना आसिरवाद देने आये हैं, एंडिये सरकार की तीसरी पारी को लेकर, पहले से भी ज़्यादा उत्सा नजर आ रहा है, आपका ये उस्सा बता रहा है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार विक्सित भारत के लिए चार जून चार जून चार जून साथियों आज NDA सरकार के लिए वंचित सोसित वर्ग हमारी पहली प्रास्विक्ता है जिसको किसी ने नहीं पुछा हम उसको पूज रहे है एक समय था जब केंद्र की सरकारे बिहार को पिछड़ा कहकर पिछ़ा छुड़ा लेती थी बिहार की सरकारे सिमान्चल को पिछड़ा कहकर के पलड़ा जाड़ लेती थी लेकिन हमने सिमान्चल और पूर्णिया के पूर्ण विकास को अपना मिशन बनाया है एंडिये सरकार ने सिमान्चल के भाग्य को बदलने के लिए आकांची जीला और अब आकांची ब्लोग ऐसी बहुती महत्वा कांची योजना चलाई आज हमारे पूर्णिया ने देश में सबसे बहतर प्रगति करने वाले आकांची जीलो में अपनी जगर बनाई है मैं इसके लिए पूर्णिया के लोगों को बहुत बहुत बदाई देता हूँ साथियों आपका उच्छा अद्भूत है ऐसा उच्छा बहुत कम ही देखने को मिलता है लेकिन अगर आपका उच्छा मेरी आवाज पहुँचने ही नहीं देगा तो फिर इस सभा का फाइदा क्या होगा तो मेरी बात वहाँ बैठे लोग सुन सके इतलिए मेरी आपसे प्रांतना है कि आपके नारे आपके उच्छा को थोड़ा नीचे करें सा अच्छा होगा करेंगे मेरी बात को मेरी बात को मानेंगे पक्का मानेंगे बिहार के लोग इतने बढ़िया है यहां के नाजवान इतने बढ़िया है कि मेरी हर बात को स्विकार करते हैं यह मेरा सवभाग यह है साथियों बिहार और पुर्णिया के पास सामर्थ की कभी कमी नहीं थी हमारे बिहार का किसान भरपूर मक्का उत्वादन करता है बिहार में जूट और मखाने की खेती भी खूब होती है पिछले दस वर्सों में हमने जूट की MSP को बढ़ा कर दो गुना किया है बिहार का 20 प्रतीशत मक्काना अकेले पुर्णिया के किसान ही पैदा करते है हमने आपके इस सामर्थ को फुद्शान दिया नतीजा ये हुआ कि आपने मक्काना के सीड प्रोडक्शन को करीब दो गुना कर दिया आज अंडिये सरकार मक्काने को सूपर फूड के रुप में प्रमोट कर रही है मोटे अनाज यानि स्री अन्न की तो मोदी ने पूरी दुनिया में मार्केटिंग की है आपने जी ट्वेंटी में देखा होगा मोदी ने दुनिया के बड़े बड़े राख्पती प्रदान मंत्री को स्री अन्न मोटा अनाज खिलाया कहा कि हमारे छोटे किसानों की मेहनत है इसमें अम मोटा अनाज गरीब का खाना है अमीरों का खाना बन रहा है इसका फाइदा सीधे हमारे किसानों तक पहुंच रहा है मक्के को भी मुनाफे की फसल मनाने के लिए हमारी सरकार ने MSP पर खरीद बढ़ाई और अब तो मक्के से एथनल भी बनाया जा रहा है देश का पहला पूरे भारत का पहला ग्रीन फिल्ड एथनल प्रांड पूर्णिया में लगाया गया है हमारे नितिश जी ने ही इसका उद्गाटन किया था साथियों क्रिशी और उद्जोग के इन आउसरों को गती देने के लिए पूर्णिया में रेल और रोड के इंफ्रासेक्टर को भी आधुनिक बनाया जा रहा है कुछ समय पहले ही मैंने कटिहार जोगवानी रेल सेक्शन के विद्ध्यूती करन लोकारपन किया था हमारी सरकार सिमानचल में अच्छी सडकों का निर्मान भी करवा रही है और अब तो वो दिन धूर नहीं जब पूर्णिया में हवाई जहाज भी उतरेगी हमारी सरकार सिमानचल में बंदे भारत नमो भारत जैसी तेनों के जरिये कनेक्टिविटी बढ़ाने और बहतर स्वास्पस्विदाओं के लिए भी काम करेंगी साथियों मोदी के लिए आपके सपने ही मोदी का संकल्प है इसलिए गाव गरीब दलीट बंचीट दसकों से जिन समस्याओं से जूज रहे थे मोदी ने दस साल में उनका समाधान दिया है देश के पचीश करोड गरीबी से बहार तब आए जब हमने दिन रात उनके लिए मेहनत की देश के चार करोड गरीबों को पी एम आवा तब मिला जब आपने मोदी को सेवा करने का आशिरवाद दिया देश के पचास करोड से ज़्यादा दली तो बंची तो गरीबों का बैंक में खाता तब खुला जब आपने मोदी को आशिवाद दे करके सेवा करने का मोका दिया करोडों माताओं बैनों को चुले के दुए से मुक्तितम मिली जब मोदी ने उजवला सिलिंडर दे कर उनकी सूध ली देश के ग्यारा करोड परिवारों तक पहली बार पाइप से पानी तब पहुचा जब मोदी ने हर गर जल को अपना मिशन बढाया आज ग्यारा करोड छोटे किसानों के खातों में किसान सम्मान निजी भी एंडिये सरकार ही भेज रही है इन योजनाओं का बहुत बड़ा लाप हमारे तत्मा समाच महलदार समाच और रशी देव समाच के मेरे परिजनों को भी हुआ है लेकिन साथियों मोधी इतने से संतूस्ट नहीं है जो काम हुआ है न वो तो ट्रेलर है ट्रेलर अभी हमें पूर्णिया को, सिमांचल को, बिहार को और पूरे हिंदुस्तान को बहुत आगे लेकर जाना है कई बार लोग पूरते हैं कि मोधी के लिए समाच के आखरी पाइदान पर खड़ा व्यक्ति हमारा दलीत, पिछरा, आदिवासी ये इतनी प्रात्विक्ता क्यों है ये समाच मोधी की प्रात्विक्ता इसलिए है क्योंकि यही समाच सबसे जादा गरीबी से प्रभावित है और मोधी गरीबी से ही निकल कर आपके बीच आया है मोधी के उपर अपने इस समाच का बाबा साब का और उनके सम्विधान का बहुत बड़ा कर्ज है इसलिए हमारी सरकार ने सम्विधान को एक स्रद्धा का स्थान मिले सम्विधान को आस्ता का स्थान मिले सम्विधान के प्रती देश का प्रत्यक व्यक्ति समर्पित हो सम्विधान की भावना को हर देश वासी तक कुटाने के लिए लगातार काम किया है हमारी ही सरकार ने देश में सम्विधान दिवस मनाने की शुरुवात की आज बाबा साहब के सम्विधान को सेलिब्रेट करने के लिए बच्चों के स्कूलों से लेकर सुप्रिम कौट और संसत्तक में कारिकम किये जाते हैं और ये वर्ष तो बहुत विशेष है इस साल सम्विधान के 75 वर्ष की शुदुवात हो रही है जैसे हमने आजादी के 75 वर्ष पर आजादी का अमरुत महुत्सों मनाया इसी तरह इस वर्ष हमें सम्विधान के 75 वर्ष का पर्वम मनाना है हमने तै किया है हम देश के कौने कौने में बाबा साब के सम्विधान की भावना को लेकर जाएंगे देश की युवाप्विडी को देश की गवरव साली सम्विधान के निर्मान की प्रक्डिया उसके अध्याएं उसका महत्वा बताएंगे लेकिन दूसरी तरफ वो लोग हैं जिनोंने आपातकाल में सम्विधान को रद करने सम्विधान को बंदग बनाने और सम्विधान को तोड़ने मरोडने का काम किया था हमें याद रखना है जो लोग सत्तावर सरकार को एक परिवार की मुठ़्ी में रखना चाहते हैं सम्विधान उनकी आँखों में हमेशा खटकता है इसलिए अब ये लोग सम्विधान एक व्यवस्ता से हुए चुनाव के नतीजों को अस्विकार करने की दमकी देने लगे है लेकिन इनके मनसुबे काम्याब न हो सम्विधान दलीत पिछडा आदिवासी की ताकत बना रहे इसके लिए हमें एक जूट होकर साथ खड़े रहना है साथियों अगले पांच वरसों के कामकायद के लिए बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया है इस संकल्प पत्र में मोदी ने गारंटी दी है देश के सभी जरुरत बंदों को आगे भी फ्री राशन मुप्त राशन मिलता रहेगा मोदी ने गारंटी दी है गरीब दलीद बंचित के कल्यान से जुड़ी योजनाओं को हम हर जरुरत मन तक लेकर जाएंगे हमारी सरकार तीन करोड नए पक्के घर बनाएगी देश में सत्तर साल से अधिक उम्रके सभी बुजुर्गों को मुप्त इलाज की जिम्मेदारी भी सरकार उठाएगी आप अपने परिवार में अपने भुजुर्गों को कह दीजिए अब वो बिमारी को छुपाएं नहीं अगर कोई तकलीब है तो मोदी बैठा है ये मोदी की गारंटी है साथ्यों पिछले दस वरसों में NDA सरकार ने वो काम किये है जिने पहले असंभव माने जाते से आज हर कोई कह रहा है बड़े कामों का दम सिरफ बाजपा के पास है NDA के पास है आपको याद होगा पहले अडोस पडोस के देश या हमला करके चले जाते से सीमा पर हमारे जवानों की आए दिन सहादत होती थी आप लोगों को दुख के साथ ही गुश्य भी आता था आपका मन करता था ना की इने घर में गुश कर मारो मोदी ने आपकी इच्छा का पालन किया और इसका नतीजा क्या हुआ जो देश हमें आखे दिखाता था वो कटोरा लेकर ये भटक रहा है साथियों दसकों से देश में लोग मांग कर रहे थे कि कश्वीर में अलग जंड़ा अलग सम्विदान नहीं चलना चाहिए जो लोग दिन रात सम्विदान के नाम पर हमको गालिया देते हैं ना इतने दसकों तक उन्होंने राज किया आजादी के बात उनके हाथ में सत्ता आई अब तक आई लेकिन उनमें हिम्मत नहीं थी कि बाबा साब आम बेड करके सम्विदान को जंड़ा कश्मिर में लागू कर पाएं बाबा साब का सम्विदान वहाँ लागू नहीं होता था ये मोदी है जो तो ये गमंड या गडबंदन वाले क्या कहते थे ये कहते थे कि 370 हटी तो कश्मिर में आग लग जाएगी आज आर्टिकल 370 का दे एंड हो चुका है अगर कश्मिर में नहीं भारत को बाटने वालों के मनसूबों में जलन हो रही है आग लगी है साथियों कल राम नवमी का पवित्र त्योहार भी है ये लोग राम मंदिर के लिए भी यही कहते थे बोलते थे कि राम मंदिर बना तो देश में आग लग जाएगी आज हमारा राम मंदिर पूरी दुनिया में भारत का गवरव बढ़ा रहा है अब कुंठा में गिरे ये कॉंग्रेस के लोग गमंडिया गडबंदन के लोग राम मंदिर का अप्मान कर रहे हैं हमारा सिमांचल बिहार का एक संवेजन सिल इलाका है बूर्ट बैंक की राज़िदी करने वालों ने पूर्णिया और सिमांचल को अवैद गुस्पेट का ठिकाना बना कर यहां की सुरक्षा को दाउं पर लगाया है इसका सिकार हमारे दलीद, बन्चीत, पिछडे और गरीब को होना पड़ा है हमारे दलीद भाईयों के गरों तक को जलाया गया था लेकिन मैं आपको आस्वासन देना चाहता हूँ देश की सुरक्षा से खिलवाड करने वाला हर तत्व सरकार की नजर में है चार जुन का परड़ाम इसी सिमान चल की सुरक्षात ताय करेगा और जो लोग राजनितिक भाईदे के लिए C.A.A. का विरोध कर रहे हैं वो भी एक बाद जरूर जान ले ये मोदी है ये न डरने वाला है और ना ही जुकने वाला है साथियों आपने वो दौर भी देखा है जब बिहार में जंगल राज था उस समय बिहार के इस इलाके में महा जंगल राज हुआ करता था हिंसा, अराजकता, अफराण और प्रस्टाचार का यहां उद्योग चलता था नितिश जी के नेत्रत्व में हमने बहुत मुश्किल से उस दौर को बदला है लेकिन, आज एक बार फिर जंगल राज और महा जंगल राज वाले लोग उस दौर की वापस ही चाहते है इनका एक ही एजंडा है ब्रस्टाचार और लूट हमारे पुर्णिया में कहते हैं न हर बहाए से खर खाए बक्री खाए अचार भाव ये महनत गरीब जंता करे और मलाई ये आरजेडी वाले लूटे मोधी के रहते ये मुम्किन नहीं है इसलिए सब ब्रस्टाचारी के लूट के ठिकाने बचाने के लिए वो अब एक हो रहे हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ ये कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ मैं आपको एक गारंटी देता हूँ अगले पांच साल ब्रस्टाचार के खिलाब और बड़ी कारवाईयों के पांच साल मान के चलिए साथियों पुर्णिया से एंडिय उम्मिद्वार श्री संतोष कुमार जी संतोष कुमार जी और कटिहार से दुलाल चंद्रक गो स्वामी जी ये हमारे प्रत्यासी है 26 अप्रिल को आपको इसी उत्सा के साथ इने बोट करना है पुर्णिया और कटिहार से जीत का रिकॉर्ड बनाना चाहिए बनाओगे गर-गर जाओगे पोलिंग बुठ जीतोगे पोलिंग बुठ जीतना है जीतोगे हर पोलिंग बुठ जीतना है जीतोगे अच्छा मेरा एक और काम करोगे मेरा एक और काम करोगे करोगे क्या ये मेरा काम है करोगे देखिए यहां से जाने के बाद गर गर जाईए और जाकर के सबसो कहिए कि हमारे मोदी जी आये थे उन्होंने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुँचा दोगे देखके मेरा प्रणाम पहुँचेगा तो इस सभी परिवार के लोग मुझे आशिदवाद देंगे और जब परिवार के बुजुर्गों का असितवाद मिलता है न, तो नई उर्जा मिलती है, नई शक्ती मिलती है, और मैं उसके लिए दोड़ता रहूँगा, आपके लिए दोड़ता रहूँगा, और पहले ही मैंने कहा था, मेरा पल-पल आपके नाम, मेरा पल-पल देश के नाम, और इसलिए मेरा संकल्प है ट्वेंटी फोर बाई सेवन, ट्वेंटी फोर बाई सेवन, फॉर ट्वेंटी फोर्टी सेवन, विक्षित भारत के संकल्प को पुरा करने के लिए, ट्वेंटी फोर बाई सेवन, हर पल आपका, मेरे साथ बोलिए भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, जय माई पुरण देवी, बिशहरी माई की जय, में, मैं बक्त प्रलाद, और महर्ची मही बाबा की, इस पावन धर्ती को नमन करता हूँ, मौरियस सामराज के रूप में, भारत के गवरव को, दूर दूर तक फैलाने वाले, समराट अशोक की, आज जेंती भी है, उनसे प्रिणा लेने वाले, बड़ी संख्या में लोग, आज भाजपा को, अपना आसिरवाद देने आये हैं, एंडिये सरकार की तीसरी पारी को लेकर, पहले से भी ज़्यादा उत्सा नजर आ रहा है, आपका ये उत्सा बता रहा है, फिर एक बार, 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 के लिए चार जून चार जून चार जून साथियों आज एंडिये सरकार के लिए वंचित सोसित वर्ग हमारी पहली प्रास्विक्ता है जिसको किसी ने नहीं पूछा हम उसको पूझ रहे हैं एक समय था जब केंद्र की सरकारें बिहार को पिछड़ा कहकर पिछ़ा छुड़ा लेती थी बिहार की सरकारें सिमानचल को पिछड़ा कहकर के पलड़ा जाड़ लेती थी लेकिन हमने सिमानचल और पूर्णिया के पूर्ण विकास को अपना मिशन बनाया है एंडिये सरकार ने सिमानचल के भागे को बदलने के लिए आकांची जीला और अब आकांची ब्लोग ऐसी बहुत ही महत्वा कांची योजना चलाई आज हमारे पूर्णिया ने देश में सबसे बहतर प्रगति करने वाले आकांची जीलो में अपनी जगर बनाई है मैं इसके लिए पूर्णिया के लोगों को बहुत बहुत बदाई देता हूँ साथियों आपका उच्छा अदभूत है ऐसा उच्छा बहुत कम ही देखने को मिलता है लेकिन अगर आपका उच्छा मेरी आवाज पहुंचने ही नहीं देगा तो फिर इस सभा का फाइदा क्या होगा तो मेरी बात वहाँ बैठे लोग सुन सके इसलिए मेरी आपसे प्रांथना है कि आपके नारे आपके उच्छा को थोड़ा नीचे करें सा अच्छा होगा करेंगे मेरी बात को मेरी बात को मानेंगे पक्का मानेंगे बिहार के लोग इतने बढ़िया है यहां के नवजवान इतने बढ़िया है कि मेरी हर बात को स्विकार करते हैं ये मेरा सवभाग्य है साथियों बिहार और पुर्णिया के पास सामर्थ की कभी कमी नहीं थी हमारे बिहार का किसान भरपूर मक्का उत्वादन करता है बिहार में जूट और मखाने की खेती भी खूब होती है पिछले दस वर्सों में हमने जूट की MSP को बढ़ा कर दो गुना किया है बिहार का बिस प्रतीशत मक्काना अकेले पुर्णिया के किसान ही पैदा करते हैं हमने आपके इस सामर्थ को फूच्छान दिया नतीजा ये हुआ कि आपने मकाना के सीड प्रोडक्शन को करीब दो गुना कर दिया आज एंडिये सरकार मकाने को सूपर फूड के रुप में प्रमोट कर रही है मोटे अनाच यानि स्री अन्न की तो मोदी ने पूरी दुनिया में मार्केटिंग की है आपने जी ट्वेंटी में देखा होगा मोदी ने दुनिया के बड़े बड़े राध्पती प्रदान मंत्री को स्री अन्न मोटा अनाच खिलाया कहा कि हमारे छोटे किसानों की मेहनत है इसमें अमोटा अनाच गरीब का खाना नहीं अमीरों का खाना बन रहा है इसका फाइदा सीजे हमारे किसानों तक पहुँच रहा है मक्के को भी मुनाफे की फसल मनाने के लिए हमारी सरकार ने MSP पर खरीद बढ़ाई और अब तो मक्के से एथनॉल भी बनाया जा रहा है देश का पहला पूरे भारत का पहला ग्रीन फिल्ड एथनॉल प्लांट पूर्णिया में लगाया गया है हमारे नितिष जी ने ही इसका उद्गाटन किया था साथियों कृष्ची और उद्जोग के इन आउसरों को गती देने के लिए पूर्णिया में रेल और रोड के इंफ्रास्रेक्टर को भी आधुनिक बनाया जा रहा है कुछ समय पहले ही मैंने कटिहार जोगवानी रेल सेक्शन के विद्जुती करन लोकारपन किया था हमारी सरकार सिमान्चल में अच्छी सडकों का निर्मान भी करवा रही है और अब तो वो दिन धूर नहीं जब पूर्णिया में हवाई जहाज भी उत्रेगी हमारी सरकार सिमान्चल में बंदे भारत, नमो भारत जैसी तेनों के जरिये कनेक्टिविटी बढ़ाने और बहतर स्वास्पस्विदाओं के लिए भी काम करेंगी साथियों मोदी के लिए आपके सपने ही मोदी का संकल्प है इसलिए गाव गरीब दलीद बंचीद दसकों से जिन समस्याओं से जूज रहे थे मोदी ने दस साल में उनका समाधान दिया है देश के पचीश करोड गरीबी से बहार तब आए जब हमने दिन रात उनके लिए मेहनत की देश के चार करोड गरीबों को पी-एम आवा तब मिला ज़ा आपने मोदी को सेवा करने का आशिरवाद दिया देश के पचास करोड से ज़्यादा दली तो वंची तो गरीबों का बैंक में खाता तब खुला जब आपने मोदी को आशिवाद दे करके सेवा करने का मोका दिया करोडों माताओं बैंओं को चूले के दुए से मुक्तितम मिली जब मोदी ने उजवला सिलिंडर दे कर उनकी सूध ली देश के ग्यारा करोड परिवारों तक पहली बार पाइप से पानी तब पहुचा जब मोदी ने हर गर जल को अपना मिशन बढाया आज ग्यारा करोड छोटे किसानों के खातों में किसान सम्मान निजी भी एंडिये सरकार ही भेज रही है इन योजनाओं का बहुत बड़ा लाब हमारे तत्मा समाच महलदार समाच और रशीदेव समाच के मेरे परिजनों को भी हुआ है लेकिन साथियों मोदी इतने से संतूस्ट नहीं है जो काम हुआ है न वो तो ट्रेलर है ट्रेलर अभी हमें पूर्णिया को सिमान चल को बिहार को और पूरे हिंदुस्तान को बहुत आगे लेकर जाना है कई बार लोग पूतते हैं कि मोदी के लिए समाच के आखरी पाइजान पर खड़ा व्यक्ति हमारा दलीद पिछरा आदिवासी ये इतनी प्रास्विक्ता क्यों है ये समाच मोदी की प्रास्विक्ता इसलिए है क्योंकि यही समाच सबसे जादा गरीबी से प्रभावित है और मोदी गरीबी से ही निकल कर आपके बीच आया है सम्विधान को आस्था का स्थान मिले सम्विधान के प्रती देश का प्रत्य व्यक्ति समर्पित हो सम्विधान की भावना को हर देश वासी तक कुंचाने के लिए लगातार काम किया है हमारी ही सरकार ने देश में सम्विधान दिवस मनाने की शुरुवात की आज बाबा साथ के सम्विधान को सेलिब्रेट करने के लिए बच्चों के स्कूलों से लेकर सुप्रिम कौर्ट और संसत्त तक में कारिकम किये जाते हैं और ये वर्ष तो बहुत विशेथ है इस साल सम्विधान के 75 वर्ष की शुरुवात हो रही है जैसे हमने आजादी के 75 वर्ष पर आजादी का अमरुत महुच्व मनाया इसी तरह इस वर्ष हमें सम्विधान के 75 वर्ष का पर्वम मनाना है हमने ताय किया है हम देश के कौने कौने में बाबा साब के सम्मिदान की भावना को लेकर जाएंगे देश की युवापुईडी को देश की गवरवसाली सम्मिदान के निर्मान की प्रक्डिया उसके अध्याएं उसका महत्वा बताएंगे लेकिन दूसरी तरफ वो लोग हैं जिनोंने आपातकाल में सम्मिदान को रद करने सम्मिदान को बंदग बनाने और सम्मिदान को तोड़ने मरोडने का काम किया था हमें याद रखना है जो लोग सत्तावर सरकार को एक परिवार की मुठ़्ी में रखना चाहते हैं सम्विधान उनकी आँखों में हमेशा खटकता है इसलिए अब ये लोग सम्विधान एक व्यवस्ता से हुए चुनाव के नतीजों को अस्विकार करने की दमकी देने लगे है लेकिन इनके मनसुबे काम्याब न हो सम्विधान दलीत पिछडा आदिवासी की ताकत बना रहे इसके लिए हमें एक जूट होकर साथ खड़े रहना है साथियों अगले पांच वर्सों के कामकायद के लिए बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया है इस संकल्प पत्र में मोदी ने गारंटी दी है देश के सभी जरुवत बंदों को आगे भी फ्री राशन मुप्त राशन मिलता रहेगा मोदी ने गारंटी दी है गरीब दलीत बंचित के कल्यान से जुड़ी योजनाओं को हम हर जरुरत मन तक लेकर जाएंगे हमारी सरकार तीन करोड नए पक्के घर बनाएगी देश में सत्तर साल से अधिक उम्रके सभी बुजुर्गों को मुप्त इलाज की जिम्मेदारी भी सरकार उठाएगी आप अपने परिवार में अपने बुजुर्गों को कह दीजिए अब वो बिमारी को छुपाए नहीं अगर कोई तकलीब है तो मोदी बैठा है ये मोदी की गारंटी है साथियों पिछले दस वरसों में NDA सरकार ने वो काम किये हैं जिने पहले और संभव माने जाते से आज हर कोई कह रहा है बड़े कामों का दम सिरफ बाजपा के पास है NDA के पास है आपको याद होगा पहले अडोस पडोस के देश यहां हमला करके चले जाते थे सीमा पर हमारे जवानों की आए दिन सहादत होती थी आप लोगों को दुख के साथ ही गुश्य भी आता था आपका मन करता था ना की इने घर में गुश कर मारो मोदी ने आपकी इच्छा का पालन किया और इसका नतीजा क्या हुआ जो देश हमें आँखे दिखाता था वो कटोरा लेकर ये भटक रहा है साथियों दसकों से देश में लोग मांग कर रहे थे कि कश्वीर में अलग जंडा अलग सम्विदान नहीं चलना चाहिए जो लोग दिन रात सम्विदान के नाम पर हमको गालिया देते हैं न इतने दसकों तक उन्होंने राज किया आजादी के बाद उनके हाथ में सत्ता आई अब तक आई लेकिन उनमें हिम्मत नहीं थी कि बाबा साब आम बेड करके सम्विदान को जम्मू कश्मिर में लागू कर पाएं बाबा साब का सम्विदान वहां लागू नहीं होता था यह मोदी है जो सम्विदान को समर्पित है आज जम्मू कश्मिर में भी आन बान शान के साथ हमारा सम्विदान लागू हो गया कश्मिर से आपकी इच्छाथी तीन सो सत्तर हटनी चाहिए तो यह गमंड या गडबंदन वाले क्या कहते थे यह कहते थे कि तिन सो सत्तर हटी तो कश्मिर में आग लग जाएगी आज आर्टिकल 370 का दे एंड हो चुका है अगर कश्मिर में नहीं भारत को बाटने वालों के मनसूबों में जलन हो रही है आग लगी है साथियों कल राम नवमी का पवित्र त्योहार भी है यह लोग राम मंदिर के लिए भी यही कहते थे बोलते थे कि राम मंदिर बना तो देश में आग लग जाएगी आज हमारा राम मंदिर पूरी दुनिया में भारत का गवरव बढ़ा रहा है अब कुंठा में गिरे यह कॉंग्रेस के लोग गमंडिया गडबंदन के लोग राम मंदिर का अप्मान कर रहे है गमंडिया गडबंदन ने तो सनातन को मिटाने की कसम खा रखी है 26 अप्रिल को आपका वोट इन्हें बताएगा कि सनातन मिटता है या ये लोग रहते है साथियों हमारा सिमानचल बिहार का एक संविजन सिल इलाका है वोट बैंक की राज़िदी करने वालों ने पूर्णिया और सिमानचल को अवैद गुस्पेट का ठिकाना बना कर यहां की सुरक्षा को दाउं पर लगाया है इसका सिकार हमारे दलीद वन्चीद पिछडे और गरीब को होना पड़ा है हमारे दलीद भाईयों के गरों तक को जलाया गया था लेकिन मैं आपको आस्वासन देना चाहता हूं देश की सुरक्षा से खिलवार करने वाला हर तत्व सरकार की नजर में है चार जुन का परड़ाम इसी सिमान चल के सुरक्षात ताय करेगा और जो लोग राजनितिक फायदे के लिए C.A.A. का विरोध कर रहे हैं वो भी एक बात जरूर जान ले ये मोदी है ये न डरने वाला है और ना ही जुकने वाला है साथियों आपने वो दोर भी देखा है जब बिहार में जंगल राज था उस समय बिहार के इस इलाके में महा जंगल राज हुआ करता था हिंसा, अराजकता, अफरन और प्रस्टाचार का यहां उद्योग चलता था नितिश जी के नेत्रत्व में हमने बहुत मुश्किल से उस दौर को बदला है लेकिन आज एक बार फिर जंगल राज और महा जंगल राज वाले लोग उस दौर की वापस ही चाहते हैं इनका एक ही एजंडा है ब्रस्टाचार और लूट हमारे पूर्णिया में कहते हैं न हर बहाए से खर खाए बक्री खाए अचार भाव ये महनत गरीब जंता करे और मलाई ये आरजेडी वाले लूटे मोदी के रहते ये मुम्किन नहीं है इसलिए सब ब्रस्टाचारी के लूट के ठिकाने बचाने के लिए वो अब एक हो रहे हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ ये कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ मैं आपको एक गारंटी देता हूँ अगले पांच साल ब्रस्टाचार के खिलाब और बड़ी कारवाईयों के पांच साल मान के चलिए साथियों पूर्णिया से एंडिये उम्मिद्वार श्री संतोष कुमार जी संतोष कुमार जी और कटिहार से दुलाल चंद्रक गोश्वामी जी यह हमारे प्रत्यासी है 26 एप्रिल को आपको इसी उत्सा के साथ इने बोट करना है पूर्णिया और कटियार से जीत का रिकॉर्ड बनाना चाहिए बनाओगे गर-गर जाओगे पोलिंग बुठ जीतोगे पोलिंग बुठ जितना है जीतोगे हर पोलिंग बुठ जितना है जीतोगे अच्छा मेरा एक और काम करोगे मेरा एक काम करोगे करोगे क्या यह मेरा काम है करोगे देखिए यहां से जाने के बाद गर गर जाईए और जाकर के सबसों कहिए कि हमारे मोदी जी आये थे उन्होंने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुँचा दोगे देखिए मेरा प्रणाम पहुँचेगा तो इस सभी परिवार के लोग मुझे आशिदवाद देंगे और जब परिवार के बुजुर्गों का आशिदवाद मिलता है न तो नई उर्जा मिलती है नई शक्ति मिलती है और मैं उसके लिए दोड़ता रहूंगा आपके लिए दोड़ता रहूंगा और पहले ही मैंने कहा था मेरा पल पल आपके नाम मेरा पल पल देश के नाम और इसलिए मेरा संकल्प है 24 by 7 24 by 7 24 by 7 विक्षित भारत के संकल्प को पुरा करने के लिए 24 by 7 हर पल आपका मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की जय माई पुरन देवी बिशहरी माई की जय मैं बक्त प्रहलाद और महर्ची मही बाबा की इस पावन धर्ती को नमन करता हूं मौरियस सामराइद के रूप में भारत के गवरव को दूर दूर तक फैलाने वाले